तो अब इलेक्शन pakistan में करवा रहे हैं आप।
यहाँ pakistan में आपको पता है कि फ़ैसले आसमानों पर होते हैं, जैसे जोड़े आसमानों पर बनते हैं ना। <laughs> मुझे कल एक दोस्त बता रहा था, कह रहा बच्चे के एडमिशन के लेकर गया हूँ, कितने पैसे पर मंथ मांगे होंगे? मैंने कहा मैक्सिमम 25,000। कह रहा भाई 1,80,000।
देखें ना, इंडिया कितना आगे निकल गया, उनके यूट्यूबर्स ने अपने चैनल्स को ग्रो किया, अपने सब्सक्राइबर बढ़ाए, पैसे कमाए, फिर वहाँ का education का जो कंटेंट था वो कहाँ से कहाँ चला गया।
फेसबुक हकाम से बात करने में मसला क्या है? pakistan में फेसबुक की मोनेटाइजेशन नहीं है, और अगर हो जाएगी तो pakistan में बड़ा फ़ॉरेन रेमिटेंस आएगा। तो वो सरप्राइज़ हुए, क्या नहीं है, वाकई नहीं है? ओके मैं बात करता हूँ, मैं बात ज़रूर करूँगा। अब वो दिन था और आज का दिन है, वो भी गए, उनके बाद भी पीएम आए और गए। अब उस आए रोज़ कभी pubg ban कर दी, कभी हटा दिया, कभी लगा दिया, कभी टिकटॉक बैन कर दी, कभी हटा दिया, कभी लगा दिया। ऐसी सूरत हाल में फेसबुक या ये जो बड़े बड़े डिजिटल मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो कैसे फ़ैसला करेंगी?
अस्सलाम वालेकुम, podcast by off the school की इस नए एपिसोड में खुश आमदेद। आज हमारे साथ pakistan की एक मशहूर शख्सियत मौजूद हैं, ज़ुहैब मंशा साहब। बहुत शुक्रिया तशरीफ़ आवरी का। डिजिटल दुनिया में आपने माशाअल्लाह से बहुत जल्दी से नाम कमाया और बहुत ही अच्छा काम आप करते हैं, हम सब आपका काम देखते हैं, आपका काम सराहते रहते हैं। तो गुफ्तगू यहाँ से हम शुरू करना चाह रहे हैं आपसे कि जो डिजिटल लैंडस्केप pakistan में आया है ख़बर को लेकर, तो आपकी एंट्री इसमें कब हुई?
अस्सलाम वालेकुम। पहले तो बहुत शुक्रिया नजम भाई आपका। और माशाअल्लाह मेरी एंट्री तो आप कहें कि मेरा एक पैशन था बचपन से ही। तो मैं चलें आज आपकी ही पॉडकास्ट से थोड़ा सा वो बैकग्राउंड बता देता हूँ, फिर उसको आगे लेकर चलते हैं। बेसिकली मैंने 2010 में पहली वीडियो डाली थी यूट्यूब पर, और उस वक्त कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था वीलॉगिंग का एंड ब्लॉगिंग का, कोई ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं था, लेकिन पैशन था।
अच्छा।
रेगुलर education हासिल की, फिर मैंने मैस कम्युनिकेशन मीडिया स्टडीज़ में ही किया यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात से। 2017 में पास आउट हुए, 18 में पहली जॉब 24 न्यूज़ में हुई एज ए पॉलिटिकल रिपोर्टर, और उसके बाद फिर मैंने उर्दू पॉइंट ज्वाइन किया।
अच्छा,
इससे पहले भी कुछ अदारे थे, लेकिन उर्दू पॉइंट को प्रॉपरली प्रोफेशनली ज्वाइन किया और अल्हम्दुलिल्लाह आज आपके सामने है तकरीबन।
ये 24 न्यूज़ जो कि मोहसिन नकवी साहब का है, जो केयर टेकर पंजाब मिनिस्टर हैं, चीफ मिनिस्टर सॉरी।
जी मोहसिन नकवी साहब, जी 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 बिल्कुल। और उन्होंने ही जी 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 और उन्होंने ही मेरा इंटरव्यू लिया था।
अच्छा अच्छा अच्छा।
तो वो मज़े वाली बात यह है कि वो जैसे ऑडिशन के लिए ऐड आता है तो मुझे पता चला, तो हम नए नए शिफ्ट हुए थे, यानी मास्टर करने के बाद लाहौर गुजरात से। तो पता चला मेरे एक दोस्त थे, तो उन्होंने कहा कि माजिद नाम है, आजकल यूके में है, कि इस तरह ऐड आया है तो जाओ तुम ऑडिशन दो। तो मैं समझा शायद 15 20 30 लोग होंगे। तो जब मैं वहाँ पहुँचा तो वहाँ तो सैकड़ों लोग थे, एक बड़ी तादाद थी। तो खैर मैंने उसे कॉल की, मैंने कहा माजिद मैं नहीं दे रहा यहाँ ऑडिशन, यहाँ रश बहुत है। कह रहा नहीं नहीं दो यार ऑडिशन। तो ऑडिशन मोहसिन नकवी साहब थे, आजकल जो केयर टेकर सीएम पंजाब है, उन्होंने खुद ऑडिशन लिया। सादा सादा से वो सवालात किए, क्या करना है क्या बनना है, उनको पता चल गया। उन्होंने कहा जी ऑडिशन ले। इसी तरह कैमराज लगे, कहा जी ये फ़लाँ, मुझे अभी तक याद है जो पहला वो उन्होंने पूछा था कि इलेक्शन चल रहे हैं और आप गुजरात से रिपोर्ट कर रहे हैं, तो लाइव आप बताएं कैसे रिपोर्ट करेंगे। तो वो मैंने रिपोर्ट, ज़ाहिर है मेरा एक प्रैक्टिस तो पहले ही थी, तो वो फौरी फौरी वहाँ पर मैं हो गया। फिर 2018 इलेक्शन के दौरान 24 न्यूज़ में थे, फिर उसके कुछ अर्सा बाद वहाँ से मूव हो गए। फिर नया दौर मीडिया ग्रुप के साथ भी मैंने काम किया, जो सोलंगी साहब आजकल जो है वो बने हैं कैबिनेट, न्यू कैबिनेट में वज़ीर इत्तलाआत बने हैं।
जी जी। वज़ीर इत्तलाआत,
तो उसके बाद
फेडरल केयर टेकर हो गए ना वो।
केयर टेकर, जी जी। तो फिर
तो मतलब आप जिस इदारे में काम करते हैं वहाँ का आदमी वज़ीर बन जाता है।
बस ये देखें ना, ये तो हमारी वो है कि समझें कि रहमत है अल्लाह ताला की उन अदारों पर। हाँ, तो हमारी भी बरकतें हैं।
हाँ। वैसे हमारे इदारे में भी अल्लाह की कुछ रहमत ऐसी है कि अनीक अहमद साहब तशरीफ़ लाए हमारे पॉडकास्ट में और एक लेक्चर भी दिया।
जी जी
अब वो भी केयर टेकर हो गए, रिलीजियस अफेयर्स मिनिस्टर हो गए।
जी
तो बहुत सारे मिनिस्टर्स को यकीनन हम जानते हैं, लेकिन ये मुल्क में इलेक्शन की आपने बात की कि जब आपने इंटरव्यू दिया तो इलेक्शन की खबरें थीं और इलेक्शन हो रहे थे इनफैक्ट।
जी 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 जी।
तो अब इलेक्शन pakistan में करवा रहे हैं आप?
इलेक्शन <laughs> ये तो इलेक्शन करवाने वाले ही बताएंगे ना कि वो इलेक्शन कब करवा रहे हैं।
<laughs> अच्छा।
अब मसला ये है कि यहाँ पर वो अक्सर जैसे केयर टेकर सेटअप की बात हो रही थी, तो वो सब पूछते थे कौन होगा केयर टेकर, पीएम या सीएम।
हम्म हम्म
तो इस पर हम कहते थे, या जो सहाफ़ी हैं वो जो कवर करते तो हम कहते थे कि ये केयर टेकर जो बनेगा ना उसको भी नहीं पता कि कौन होगा। तो जैसे पीएम सब काकड़ साहब उठे होंगे तो सुबह सुबह उन्हें पता चला होगा कि काकड़ साहब तैयारी कर लें, आप जो है ना वो केयर टेकर पीएम है, या यहाँ पर जो है वो जस्टिस मकबूल बाकर साहब सीएम है। तो यहाँ pakistan में आपको पता है कि फ़ैसले आसमानों पर होते हैं, जैसे जोड़े आसमानों पर बनते हैं ना <laughs> तो यहाँ पर
चलें, ये मेरे ख़्याल से सबसे सियासी बात हमने आज तक इस पॉडकास्ट सीरीज़ की की है। हम कोशिश करते हैं कि ज़रा इसको तालीमी मसाइल की तरफ तलें।
जी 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 जी
तो आप बताएं कि आपका जो तालीमी सफ़र था मैस कम्युनिकेशन का, वो यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात में था, तो वहाँ पर क्या सीखा मैस कम्युनिकेशन के हवाले से?
जी जी
यकीनन बहुत सारी बातें होती हैं, मैंने भी मैस कम्युनिकेशन में ग्रेजुएशन की है।
जी जी जी
कुछ लोग बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाते हैं डिग्री को, कुछ इस्लाहात की बात करते हैं।
जी।
तो आपका क्या कमेंट है इस डिग्री पर कि क्या क्या सिखाती है हमें ये?
अब बुनियादी तौर पर डिग्री के ऊपर तो देखें, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू वही होगा जो कि एक्चुअली जब हम प्रैक्टिकल प्रोफेशनल फील्ड में आते हैं तो हम देखते हैं। इसको मैं आपको बड़ा सादा सा कंसाइज कर देता हूँ कि फॉर एग्जांपल जब मैंने तो एडमिशन लिया था मैथ्स कम्युनिकेशन में तो मेरा एक पैशन था, यानी जब मैं एडमिशन लेने जा रहा था तो मुझे यही दोस्त कहते थे जो ऑलरेडी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे थे कि यार ऐसा करो तुम आईआर में अप्लाई करो, मैथ्स कॉम में करो, फ़लाँ जगह करो, फ़लाँ जगह करो, जहाँ हुआ वहाँ कर लेना।
हम्म
तो मैंने कहा कि नहीं, मैंने मैथ्स कॉम ही करना है और मेरा ये शौक़ है और मेरा ये पैशन है।
हम्म हम्म। ये बड़ी अच्छी बात है कि आप बहुत क्लियर थे अपने फैसले में।
जी जी, क्लियर था मैं बिल्कुल ऐसे ही, क्योंकि उससे पहले मेरी रेगुलर education थी और मुझे तो बिल्कुल मीडिया के बारे में कुछ इल्म नहीं था। लेकिन मैंने माशाअल्लाह प्लस पॉइंट ये था कि एक्चुअली एक तो यूनिवर्सिटी का इन्वायरमेंट होता है, जैसे off the school है या कोई भी अदारा है, तो अदारा आपको तालीम के साथ साथ एक प्रोफेशनल या कुछ तहजीब भी सिखाता है। तो वहाँ पर जो हमारी फैकल्टी थी, डॉक्टर अरशद अली साहब, जाहिद यूसुफ साहब, जाहिद बिलाल साहब, मैम लुबना, सोबिया, मोनम साहब, ये सारे एक ऐसी फैकल्टी थी जिन्होंने 10-10, 15-15 साल का फील्ड का एक्सपीरियंस था।
हाँ,
तो हमारा यूनिवर्सिटी के FM था 106.6, वहाँ से मैंने इसी तरह जो है वो यूनिवर्सिटी के FM से प्रोग्राम का आगाज़ किया।
वाह वाह।
और फिर एक दिन डॉक्टर अरशद अली साहब थे हमारे डॉक्टर, आजकल भी माशाअल्लाह यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात में है, तो उन्होंने कहा कि ज़ुहैब तुम ना एक इंटरव्यूज़ की सीरीज़ शुरू करो, तो पहला इंटरव्यू तुमने पता है किसका करना है, ये नंबर नोट करो, इन्हें लाइन अप करो। कह रहे हैं कॉल तो करो, कौन है कॉल करो। अच्छा उन्होंने बताया नहीं कौन है, तो मैंने कॉल की तो वो सुहेल वड़ाइच साहब थे, सीनियर जर्नलिस्ट।
अच्छा अच्छा।
उन्होंने वक्त दिया, गुजरात से हम लाहौर गए, उस वक्त वो दुनिया न्यूज़ में थे और वहाँ उनका इंटरव्यू किया।
हाँ
इंटरव्यू करके आए तो फिर अरशद अली साहब ने कहा कि देखो आज आपने पहला इंटरव्यू उस बंदे का किया है जिसने सैकड़ों बड़े इंटरव्यूज़ किए हैं, तो लिहाज़ा आपका कॉन्फिडेंस लेवल कभी भी गिरना नहीं चाहिए।
हाँ, बेशक वो पंजाब की सियासत का इंसाइक्लोपीडिया चलता फिरता है। मेरी एक मुलाकात हुई है सुहेल वड़ाइच साहब से, लंदन में हुई थी।
ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। जी जी। और मैंने बीसियों इंटरव्यूज़ जो हैं वो यूनिवर्सिटी के दौरान ही, मास्टर के दौरान ही कर लिए थे। यानी शाहिद खाकान अब्बासी साहब उस वक्त PM उतरे थे, 10 दिन हुए थे, मुझे अच्छी तरह याद है, तो उनका हमने इंटरव्यू किया।
अच्छा, ये तो बड़ी अच्छी बात बता रहे हैं। अच्छा, वैसे हमारी तारीख देखें कैसे कि हम जो वज़ीर आज़म को उतरने से जो है अपने माइलस्टोन्स और कैलेंडर बनाते हैं।
हाँ तो जी जी जी, तो बात का मकसद यह कि एक डायरेक्शन थी, एक बड़ी क्लियर।
नहीं, मुझे बड़ी खुशी हो रही है आपकी बात सुन के, और बल्कि मैं तो दिल चाह रहा है कि मैं यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात जाके देखूं, क्योंकि मैथ्स कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट्स के हवाले से ना बड़ी अच्छी खबरें नहीं आती, क्योंकि हमने भी चीज़ें देखी हैं, अच्छा भी बहुत कुछ देखा ज़ाहिर है, लेकिन जिस तरह से आप बता रहे हैं कि यूनिवर्सिटी में असातिज़ा ने आपकी तरबियत की और आपको प्रैक्टिकल कामों में लगाया, तो शायद यही ज़रूरत मेरे ख्याल से बाकी यूनिवर्सिटीज़ को भी सीखना चाहिए, और शायद यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात पर आपको कोई रिपोर्ट भी बनानी चाहिए इस हवाले से।
जी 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 बिल्कुल, रिपोर्ट हम खुद बनाएंगे। और माशाल्लाह सिर्फ मैं ही नहीं, यूनिवर्सिटी गुजरात ने बड़े बड़े नाम पैदा किए।
हाँ। हम्म।
नबील रशीद वहाँ से जो है आजकल एक सक्सेसफुल यूट्यूबर इन्फ्लुएंसर्स है, नजमुल हसन बाजवा यूनिवर्सिटी गुजरात, ये सारे हमारे सीनियर थे, और भी बहुत सारे लोग हैं। तो माशाल्लाह बेसिकली जो फैकल्टी होती है, मैं समझता हूँ एक तरफ इदारा है यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात हो या कोई भी यूनिवर्सिटी हो, और दूसरी जानिब एक फ़ैकल्टी होती है जो कि बिल्कुल आपको बच्चों की तरह ट्रीट करती है।
हाँ,
और वो मुझे अच्छी तरह याद है डॉक्टर अरशद अली साहब एक शेर पढ़ा करते थे कि शिकवा ज़ुल्मत शब से कहीं बेहतर था अपने हिस्से की शम्मा जलाई होती, तो वो हमें रिपीट करते थे और जलाते जाते।
वाह, अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते हैं। अच्छा, आप कराची कब तशरीफ़ लाए? रोशनियों के शहर की बात करते हैं, शम्मा जलाने की, तो और यहाँ पर आपकी किन स्टोरीज़ ने आपको ब्रेक दिलवाया?
हाँ जी जी। अच्छा, कराची बेसिकली मेरा कुछ ऐसा प्लान नहीं था आने का। वो कहते हैं कि जब अल्लाह ताला ने आपको अता करना होता है, आपको नाम, इज़्ज़त, रुतबा, पहचान देनी होती है, तो रास्ते बनते हैं। मेरे वालिद साहब यहीं होते थे, एक बिज़नेस था वालिद साहब का छोटा मोटा, फैमिली वहीं पर थी, लेकिन सडनली पापा की डेथ हुई 2019 में।
और उस वक़्त मैं लाहौर में ही था, और जब डेथ हुई तो उसके बाद फिर भाई यहाँ थे पापा के साथ, तो फिर मुझे यहाँ आना पड़ा। तो आगाज़ में मैंने नया दौर के साथ काम किया, बट कुछ दिनों के लिए, लेकिन उर्दू पॉइंट को ज्वाइन किया मैंने, और अल्हम्दुलिल्लाह उर्दू पॉइंट के साथ जो सफ़र है उसको मैं एक मिसाली सफ़र है। और उर्दू पॉइंट मेरे लिए ये ब्लेसिंग रही कि चूँकि जब मैं आया तो यहाँ पर पहले कोई रेगुलर काम नहीं हो रहा था, तो एक अदारा मिला, अदारे में सपोर्ट मिली। हमारे जो हेड्स हैं शाहिद नज़ीर चौधरी साहब मल्टीमीडिया हेड हैं, GM Zeeshan अजीज़ साहब, ऑनर अली चौधरी साहब, सब ने एतमाद किया और मैंने माशाल्लाह अब तक तो 1000 से ज़ायद प्रोग्राम स्टोरीज़ कर चुका हूँ उर्दू पॉइंट पर, और शायद ही कोई ऐसा एरा हो जो मैंने छोड़ा हो।
वाह।
education पर किया, क्राइम्स पर की, पॉलिटिकल किया, हेल्थ पर किया, यानी हर बीट की, हर कवर किया। और आगाज़ में देखें मैंने इतने ग्राउंड लेवल से मेहनत की, शायद आज लोगों को वो चीज़ इतनी नज़र ना आए, लेकिन मैं ये मोटिवेशन के लिए कह रहा हूँ कि जब मैं इस शहर में नया आया था तो इस शहर में मुझे किसी चीज़ का पता नहीं था। मुझे अभी तक याद है एक स्टोरी, मुझे ऑफिस असाइन कर देता था स्टोरी, यहाँ की जर्नलिस्टिक कम्युनिटी के साथ भी मेरा कोई इतना ताल्लुक नहीं था। ऑफिस ने एक स्टोरी मुझे भेजी कि कोविड के दिन थे और एक शख्स है जो अपनी बेगम को, दुल्हन को बाइक पर लेकर आया है, ज़ाहिर है उसमें कोविड था।
अच्छा।
अब ऑफिस ने जो मुझे स्टोरी भेजी ना, वो सिर्फ एक तस्वीर थी। उस तस्वीर को मैंने देखा, फिर हमारे दोस्त हैं ताहिर फराज साहब, हमारे वो इलाके में रहते हैं, उन्होंने देखा, यार कहा ये नॉर्थ नाज़िमाबाद लगता है।
<laughs>
अच्छा, मैं अपने कैमरामैन के साथ आया नॉर्थ नाज़िमाबाद में, तस्वीर में बैक पर, अब पता तो नहीं था नॉर्थ नाज़िमाबाद कहाँ पर है, तो तस्वीर में सिर्फ पता चल रहा है कि बैकग्राउंड पे ना एक वो यूटिलिटी स्टोर है, तो हमने, हाँ एक शहर है, तो हमने यूटिलिटी स्टोर ढूंढा पहले, फिर हमने वहाँ पर देखा जो 3-4 बिल्डिंग्स थी उनसे पूछा, जो वहाँ पर गार्ड थे कि यहाँ पर किसी की शादी हुई है जो कुछ दिन पहले अपनी बेगम को बाइक पर लेकर आया है।
नॉर्थ नाज़िमाबाद एक शहर है नॉर्थ नाज़िमाबाद। <laughs>
फिर एक था, उसने कहा कि हाँ यार आया तो हमारी बिल्डिंग में, अब ये नहीं पता फ्लोर कौन सा है, तो हम first second third sixth floor पे हमें 105 नंबर उनके घर का वो था, मुझे आज भी याद है, तो वो हमने दस्तक दी।
<laughs> हाँ, हाँ,
तो इस तरह ये एक मेरे जहन में अभी आई है, इस तरह की बीसियों स्टोरीज़ हैं जो आगाज़ में इसी तरह हमने जो है वो ढूंढी।
अल्लाह। अच्छा देखिए ना, आपने तो मुझे ट्रिगर कर दिया बात करके, क्योंकि हमने ये हमेशा ये देखा डेस्क पे मैं बहुत रहा ना, तो हम हमेशा रिपोर्टर से कहते हैं लेग वर्क करो भाई, जाओ फील्ड के अंदर स्टोरी निकाल के लेके आओ।
जी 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 जी
लेकिन चूंकि ज़ाहिर है कि अब वो टेक्नोलॉजी ने बहुत सारी सहूलतें पैदा कर दी, तो टेबल स्टोरीज बहुत ज़्यादा बनना शुरू हो गई।
जी जी
तो ये तो बहुत अच्छी है कि आप बात बता रहे हैं कि एक ख़बर के पीछे भागना, एक सहाफ़ी के अंदर जो नोज़ फॉर न्यूज़ होती है, तो एक ख़बर सूंघने की आदत है, अब ये भी बड़ा कल्चर ना ख़त्म होता जा रहा है।
जी जी जी।
ये क्या मैं ठीक कह रहा हूँ या आपको लगता है कि नहीं लोग काम बहुत कर रहे हैं, ज़ाहिर है कि अब कंटेंट इतना ज़्यादा बनना है कि चीज़ें छुप जाती हैं?
एक्चुअली काम हो रहा है, मेरे ख्याल से ये डिपेंड करता है, वरी करता है टाइम टू टाइम। यानी एक वो वक्त था जब मेरा स्टार्ट था 2020 में, तो मैं ग्राउंड स्टोरीज़ बहुत ज़्यादा कर रहा था, और वो मैंने, मुझे अभी तक बारिशों के वो पहले स्पेल्स याद हैं कि मैंने बारिश सुरजानी टाउन, ओरंगी टाउन, यूसुफ गोठ, एक एक इलाके से, शारा फैसल से, क्यूमाबाद चौरंगी से, यानी जहाँ जहाँ पानी खड़ा होता था, मैं बारिश हो रही होती थी, घर वाले कह रहे होते थे, हाँ मैं तो वो बड़ी, मेरा एक वायरल प्रोग्राम हुआ तो वो बड़ा अच्छा हुआ।
हम्म हम्म आप बड़े जूते पहन के जाते थे पानी के अंदर। <laughs>
आप देखें कि कराची के एक इलाका में इतना इतना 5-5 फीट पानी था और मैंने निक्कर और शर्ट जस्ट पहनी हुई थी, वो मिलियंस में हमारा प्रोग्राम गया और वो थर्मापोल की एक बड़ी सी वो चादर प्लेट सी थी, उसके ऊपर बैठकर, यानी वो कश्ती बनी हुई थी।
अल्लाह।
तो मैंने यही उसका वो थीम लाइन भी यही थी कि कराची के हम वीनस में मौजूद हैं। तो ये है कि वो टाइम टू टाइम चीज़ें वरी करती।
यानी कि वो आरिफ अलवी साहब से पहले आप किश्ती चला चुके थे शहर के अंदर।
हाँ जी, आरिफ अलवी साहब से पहले ये क्रेडिट जाता है।
<laughs>
तो वो यानी अब टाइम टू टाइम चीज़ें बदल दी गई। आगे कंटेंट हमारा मेरा, फिर मैं क्या किया कि ग्राउंड स्टोरीज से निकला और फिर मैंने सोचा कि डिजिटल पर अच्छा मैंने कुछ अपने तौर पर फोकस्ड रखा, जैसे यासर शामी इंटरटेनमेंट फोकस्ड रखा तो मैंने कुछ सीरियस एंड इंफॉर्मेटिव कंटेंट को फोकस्ड रखा।
हम्म हम्म।
फिर मैंने देखा कि अब जो है ना थोड़ा सा सीरियस कंटेंट की ज़रूरत है, यानी वो भी कंटेंट है, वो भी चल रहा है, वो भी साथ साथ होता था।
हाँ।
फिर मैंने एक कराची के जो तमाम हॉस्पिटल्स हैं इनको मैंने अंडरलाइन किया, पॉइंट आउट किया। फिर मैंने इंडस पर एक प्रोग्राम किया, फिर जो मुख्तलिफ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो अच्छा काम कर रही उन पर किया।
हम्म
और एक चीज़ मैंने हमेशा से, मैं खुद ज़ाती तौर पर वो रखता हूँ मद्देनज़र, मैं कहता हूँ कि हमें अनफॉर्चुनेटली ये तो पता होता है कि फ़लाँ बुरा शख्स है, फ़लाँ बुरा शख्स है, लेकिन ये नहीं मालूम कि फ़लाँ अच्छा शख्स भी है, फ़लाँ अच्छा अदारा भी है।
हम्म हम्म।
तो उन अच्छे अच्छे, जैसे आपका अदारा है off the school, उस पर भी हमने रिपोर्ट बनाई थी।
हाँ बिल्कुल।
तो यानी इस वक्त में, ऐसे दौर में जहाँ लोगों के पास खाने पीने को कुछ नहीं है, एक स्कूल अगर वो बच्चों को 100 रुपये में एक अच्छी मेयारी तालीम फ़राहम कर रहा है। मुझे कल एक दोस्त बता रहा था कि मैं वो अब स्कूल का नाम नहीं बताऊंगा, कोई फॉरेनर स्कूल है, कह रहा है बच्चे के एडमिशन के लेकर गया हूँ, कितने पैसे पर मंथ मांगे होंगे? मैंने कहा मैक्सिमम 25,000। कह रहा है भाई 1,80,000 पर Month, yes, Karachi में।
monthly fees.
और वो कह रहा था कि मैं उनकी मिन्नतें कर रहा था यार 50,000 पर मंथ ले लो।
क्या आप कहने भाई।
तो ऐसी सूरत हाल में off the school आपका भी अदारा तो चल रहा है, ऐसे बहुत सारे काम अच्छे हो रहे हैं।
अब ज़ाहिर है कि यहाँ पे तालीम तो एक इतना पेचीदा मसला हो गया है। अभी मेरे एक वाकिफ़ कार ने बताया कि उनकी साहबज़ादी क्लास 1 में आई, तो उनके पास जो बिल स्कूल से आया नई किताबों का, कॉपियों का, वो 15,000 रुपये का था कि <laughs> क्लास 1 की बच्ची को आप 15,000 रुपये का कोर्स दिला रहे हैं।
जी। हम्म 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 हम्म।
तो ये तो पूरा एक अजीब सा एक माफिया स्टाइल में एक शहर, पूरा मुल्क चल रहा है, और ज़ाहिर है कि जिसका जहाँ पर दाव लगता है वो लगाते हैं।
नहीं, आपको तो अच्छी तरह मालूम है नजम भाई, जैसे pakistan में हर चीज़ को वो कमर्शियल कर दिया जाता है, तो आप खुद माशाल्लाह लिटरेट हैं।
हम्म। कमर्शियल होता है, लेकिन कमर्शियल किसी रेगुलेशन के साथ होना, कि रियासत का काम होता है कि चीज़ों को रेगुलेट करना, कि ये तय करना कि बुनियादी हुकूक क्या है, ज़रूरतें क्या हैं, और फिर लग्जरीज़ क्या हैं।
जी।
अब तालीम कोई लग्जरी तो नहीं है, तालीम तो एक नेसेसिटी है।
हम्म हम्म
तो बाल हम तो अपनी तरफ से जो भी एक काम कर सकते हैं कर रहे हैं। 2600 अल्हम्दुलिल्लाह स्टूडेंट्स यहाँ पर पढ़ रहे हैं, हमारे पास 4 कैंपसेस बन गए।
जी।
लेकिन जो लोग एक बड़े पैमाने पे इस मसले को देख रहे हैं, उनकी ज़िम्मेदारी है कि तालीम के हवाले से ना कुछ करें, क्योंकि देखिए ना, हमारी वो जमहूरियत ख़तरे में पड़ जाती है, आइन ख़तरे में पड़ जाता है, रियासत ख़तरे में पड़ जाती है, लेकिन तालीम कभी ख़तरे में नहीं पड़ती।
हम्म
तो ये एक अजीब अलमिया है।
देखिए, इस पर तो मैं हमेशा से कहता हूँ कि जो काम स्टेट के हैं, रियासत के हैं, वो रियासत को ही सूट करते हैं। फॉर एग्जांपल आइन के आर्टिकल 8 से लेकर 28 तक जो फंडामेंटल राइट्स हैं, उसमें फ्री जो है वो education है और वो रियासत की ज़िम्मेदारी है। तो जब हम टैक्सेशन देते हैं, एक बड़ा सादा सा कॉन्सेप्ट है कि शहरी टैक्स दे रहा है और उसके एवज़ रियासत या हुकूमत या गवर्नमेंट क्या देगी। तो जब हुकूमत की तरफ से या रियासत की तरफ से अपनी ज़िम्मेदारी अदा नहीं होगी तो फिर इसी तरह के मसाइल होंगे। आप देखें कि education तो इतना बड़ा मसला है। अब जैसे आपने मैस कॉम पर बात की, अब जब हम मैस कॉम में थे 2017 में, जब हम पास आउट हुए तो उस वक्त 3 स्पेशलाइजेशन थी, electronic media, print media and public relation advertisement.
hmm
हमने आगाज़ ही डिजिटल मीडिया से की है, यानी हमने कोई ऐसी चीज़ नहीं पढ़ी अपनी डिग्री के दौरान जो कि हमें आगे प्रैक्टिकल जाकर देखना पड़ा।
हम्म हम्म
इसमें अब गलती किसकी है, नेशनल सिलेबस किसने बनाना है? आज भी मुझे नहीं लगता कि आज भी किसी सिलेबस के अंदर ये मौजूद हो कि यूट्यूब चैनल कैसे बनेगा, फेसबुक पर आपने कैसे काम करना है, कैसे आपने डिजिटल मार्केटिंग करनी है, कैसे आपने अर्न करना है, जो कि इस वक्त आगे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरफ दुनिया जा रही है और जा चुकी है।
हम्म जा चुके हैं।
तो ये चीज़ें हैं जो जिस पर अभी से काम की ज़रूरत है। तो वो एक अलमिया तो है कि एक्सपेंसिव education, जो बेसिक education है वो ही पहुंच से दूर है, और pakistan में करोड़ों बच्चे ऐसे हैं जो कि स्कूल से ही बाहर हैं।
भाई अलमिया तो ये भी है ना कि आपके पिछले दौरे हुकूमत में एक वज़ीर साहब थे, वज़ीर इत्तलाआत, वो तो ये कह रहे थे कि भाई आप मैथ्स कॉम ना पढ़ें, अब इसका कोई फ्यूचर नहीं है, अब आप लोग <laughs> इसमें क्या करेंगे आके।
जी
फिर वो अलग बात है कि उनका कोई माज़ी हाल मुस्तकबिल अपना नहीं रहा। तो ये रियासत के काम ये नहीं होता कि वो आके हमें बताए कि भाई ये ना करो, आपको उस इदारे को, उस एरिया को किस तरह से बेहतर करना है वो आप करते नहीं हैं, और ज़ाहिर है कि लोगों को उल्टे सीधे मशवरे देते हैं आके।
देखिए, बात यह कि अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ इतनी उल्टी सीधी बातें होती हैं, मिनिस्टर होते हुए ऐसी उल्टी बातें करते हैं। अब लास्ट गवर्नमेंट में ही, यानी PTI government में ही हवाबाजी के वज़ीर थे, उनका एक बयान आपको अच्छी तरह याद होगा कि मैं इसलिए बता रहा हूँ कि उसका नुकसान कितना pakistan को हुआ। उन्होंने कहा जी pakistan में बेशतर पायलट्स के पास जाली लाइसेंस हैं।
हाँ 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 हाँ, वो तो एक अलमिया बन गया था वो।
तो हमारे दोस्त हैं इमरान असलम साहब, स्काई विंग के वो मालिक हैं, CEO, और हमारे जो 80% पायलट्स हैं वो उन्हीं की अकेडमी में तैयार हुए हैं। उन्होंने वो बोले भी बड़ा उस वक़्त, उन्होंने बताया कि हमारे जो पायलट्स थे UAE, अमारात एंड यूरोप के अंदर हमारे ट्रेंड पायलट pakistan से हमारे बच्चे वो सारे जॉबलेस हो गए सिर्फ एक मौसूफ़ वज़ीर साहब के बयान की वजह से। तब देखें यहाँ बात कर दी जाती है।
कितनी गैर जिम्मेदारी का मुज़ाहरा किया।
हाँ, तो I think मुझे अच्छी तरह याद है फ़िरदौस आशिक अवान साहिबा थी उस वक़्त, उन्होंने भी ये कहा कि उस वक़्त कोई डिजिटल के हवाले से कुछ चल रहा था कि pakistan में इन्होंने फेसबुक एंड यूट्यूब को कहा कि इस तरह का कंटेंट ना चले, तो उन्होंने कलेक्टिवली रिस्पॉन्ड किया कि हम किसी भी मुल्क के किसी कानून को फॉलो करने के पाबंद नहीं, हमारी अपनी गाइडलाइन है और वो बहुत अच्छी है और हम हर कम्युनिटी की जो बेसिक चीज़ें हैं उनका बड़ा ख्याल रखते हैं।
हम्म हम्म।
तो अनफॉर्चुनेटली pakistan में ये जो छोटे छोटे बयान दिए जाते हैं आए रोज़।
छोटे छोटे बयान भी दिए जाते हैं, फिर बड़े बड़े काम भी कर दिए जाते हैं। अब आप तो डिजिटल दुनिया के एक बड़े बहुत जाना माना चेहरा हैं आप, और आप रोज़ाना इस मसले को भुगतते ही हैं कि जो बैन हमारे लगा देते हैं।
जी
अब 2013 में जब यूट्यूब पे बैन लगाया, उससे देखें ना इंडिया कितना आगे निकल गया। उनके यूट्यूबर्स ने अपने चैनल्स को ग्रो किया, अपने सब्सक्राइबर बढ़ाए, पैसे कमाए, फिर वहाँ का education का जो कंटेंट था वो कहाँ से कहाँ चला गया। दूसरी जानिब जो बैन, हमारे यहाँ जो बैन बाजी है ना <laughs> कि कभी बंद करते हैं, कभी खोल देते हैं, कभी डरा देते हैं, कभी ये रेगुलेशन लेके आ जाएंगे, तो इस तरह से तो इंडस्ट्री नहीं चलेगी। इस तरह से जो नए लोग आ रहे हैं उनका तो नुकसान होगा। हालांकि ये जो यूट्यूब का जो मामला है इसमें तो डॉलर आते हैं आपके मुल्क के अंदर, तो मईशत का जो हाल है, फेसबुक की मोनेटाइजेशन आज तक नहीं हो सकी।
जी देखें, ये तो एक फॉरेन रेमिटेंस आता है ना। ये मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ, फिर इसके ऊपर आगे भी बात करते हैं। फॉर्मर पीएम के साथ हमारे डिजिटल पर्सन्स की मीटिंग थी, जिनका नाम नहीं ले सकते, तस्वीर नहीं चला सकते, तो हाँ <laughs> उनका बस बात ही काफ़ी है, नाम क्या तस्वीर नहीं लगा सकते।
जिनका नाम नहीं लिया जा सकता, ही हु, वो क्या कहते हैं, he who must not be named, वो है हैरी पॉटर के अंदर। <laughs> जी।
हाँ, तो उनके साथ हमारे डिजिटल मीडिया पर्सन्स की मुलाकात हुई, तो हमारे एक दोस्त हैं जर्नलिस्ट, उन्होंने एक सवाल किया कि सर pakistan में, हालांकि वो जो फॉर्मर पीएम हैं वो डिजिटल की अहमियत को बहुत अच्छी तरह समझते हैं, जानते हैं, उन्होंने यूटिलाइज़ भी किया, कैश भी किया, जैसे भी किया।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल किया।
उनसे सवाल किया कि pakistan में फेसबुक की मोनेटाइजेशन नहीं है और अगर हो जाएगी तो pakistan में बड़ा फॉरेन रेमिटेंस आएगा। तो वो सरप्राइज़ हुए, क्या नहीं है, वाकई नहीं है? ओके मैं बात करता हूँ, मैं बात ज़रूर करूँगा। अब वो दिन था और आज का दिन है, वो भी गए, उनके बाद भी पीएम आए और गए, अब उसके बाद भी I think कोई आ चुके हैं।
तो आप मीटिंग में थे उस पीएम साहब के साथ?
हाँ जी, हाँ जी। अब उस मीटिंग में हम थे और यही सारी बातें हुई, लेकिन हमने देखा कि उसके बाद कोई किसी किस्म का वो फेसबुक।
लेकिन एक डायरेक्शन नहीं ना, एक पॉलिसी तय कर लें कि भाई क्या बैन करना है, क्या खोलना है।
जी
फिर उससे एक और मसला है जो अनसर्टेनिटी फैलाते ना, कि आप जब इस तरह के बयानात देते हैं कि हम ये बैन कर देंगे, इस तरह का वो एक नया कानून लेके आ जाएंगे, तो उससे क्या होता है कि ज़रा पूरी इंडस्ट्री परेशान होती है, फिर लोग भी सोचते हैं।
जी
और उससे एक नतीजा और क्या निकला कि आपने देखा होगा हाल ही दिनों में कई यूट्यूबर दुबई मूव हो गए और वो दुबई से जाके कंटेंट बना रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे मोनेटाइजेशन भी ईजीली होती है।
जी
फिर वहाँ पर ज़ाहिर है कि बहुत सारी चीज़ें जो प्रोसेसेस आसान है pakistan के मुकाबले में।
जी
तो अगर हम यहाँ से अपने टैलेंट को दूसरे मुल्क की तरफ धकेलना इस तरह से शुरू करेंगे और ऐसे वक्त पे कि जब वैसे ही pakistan से देखें 8-10 लाख लोग पिछले साल चले गए थे, इस साल का कोई सही नंबर आ नहीं रहा, कोई 4 लाख कहते हैं, कोई 6 लाख कहते हैं, उसकी वजह से एक कितना बड़ा जो है वो हमारी रिसोर्सेज का अलमिया पैदा हो गया और आगे सालों में इसको हम भुगतेंगे।
जी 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 जी।
तो ऐसी सूरत में क्या नज़र आता है आपको आगे?
आगे तो देखें, मुझे तो नज़र ये आता है कि थोड़ा सा अगर ये सिंसियर हो जाए, ये मैं तो रिक्वेस्ट भी करूँगा कि हकाम बाला से कि फ़ेसबुक हकाम से बात करने में मसला क्या है।
हाँ।
यानी हमारा पड़ोसी मुल्क भारत है, इंडिया है, और वो आज से कई साल पहले से उनके नौजवान बहुत अच्छा अर्न कर रहे हैं।
हम्म।
हमारे नौजवान भी बहुत बड़ी तादाद में यूट्यूब से अर्न कर रहे हैं।
हम्म। हाँ।
अगर मैं तो सारे यानी ज़ल्मी, लिटिल ज़ल्मी, सारे जितने भी हैं, मुस्तफ़ा हनीफ, सारे हमारे दोस्त हैं, एक पूरी हमारी गैदरिंग, हमें तो पता है कि यूट्यूब कितना दे रहा है, फेसबुक कितना दे रहा है, लेकिन फेसबुक की pakistan से मोनेटाइजेशन नहीं है, उसके लिए बाहर से आपको मोनेटाइज करवाना पड़ता है, जो कि उनकी समझ में नहीं आता, फेसबुक की समझ में नहीं आता, और हमेशा आपके सर पर तलवार रहती है कि सम टाइम वो
हम्म। और वो पैसा वो pakistan नहीं आता, वो फिर पैसा वो दुबई में आता है ना वाला।
दुबई में जा रहा है, वो डायरेक्टली pakistan नहीं आ रहा। तो फेसबुक का काम से बात कर कर, लेकिन वही आपने बात की ना कि यहाँ पर होता क्या, कि आए रोज़ कभी pubg ban कर दी, कभी हटा दिया, कभी लगा दिया, कभी टिकटॉक बैन कर दी, कभी हटा दिया, कभी लगा दिया।
हम्म। हम्म।
ऐसी सूरत हाल में फेसबुक या ये जो बड़े बड़े डिजिटल मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो कैसे फ़ैसला करेंगी कि यार pakistan में हम जाएंगे, यहाँ तो बैन कभी लगता है कभी हटाया जाता है।
हम्म।
तो ये थोड़ी सी सिंसेरिटी चाहिए।
तो हाँ।
देखिए इंडिया है, साथ हमारी ये बांग्लादेश है, हमारे हमसाए ममालिक हैं, हम उनसे सीख सकते हैं। और I think मैं यही समझता हूँ कि इस वक्त डिजिटल वर्ल्ड और जो कि आगे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से अटैच हो रही है, नौजवानों के लिए इससे बड़ी कोई नेमत नहीं हो सकती।
हम्म।
आप देखें जितने भी इन्फ्लुएंसर्स हैं, जितने भी टिकटॉकर्स हैं जो अच्छा अर्न कर रहे हैं, अगर ये प्लेटफॉर्म्स ना होते इनके पास तो ये अपना टैलेंट कहाँ जाकर उजागर करते, कोई मौका ही नहीं मिलता।
हम्म। हाँ,
ज़ाहिर है अगर जो हमारी शोबिज़ देखें, टीवी ड्रामा देखें, उनमें लिमिटेड जगह होती है, मीडिया इंडस्ट्री में लिमिटेड स्पेस होती है।
वो बड़े कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर्स हैं, फिर वहाँ पे पूरी सियासत है, फिर वहाँ पे एक क्लासेज़म है कि क्या आप किस क्लास से आपका ताल्लुक़ है, आप कैसी कैसी ज़बान बोलते हैं, कैसे नज़र आते हैं, तो वहाँ तो ज़ाहिर है कि बहुत मुश्किल हो जाता है अपनी जगह बनाना।
तो आप जी लॉबिंग है जी, वहाँ मुश्किल हो जाता है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, अगर इस तरह हुकूमत थोड़ा सा फोकस्ड हो तो मेरे ख्याल से pakistan इसी लहर में आगे बढ़ सकता है।
हम्म।
मुझे अभी तक याद है फॉर्मर बाजवा साहब आर्मी चीफ जो थे, उनकी जो बिजनेसमैन से मुलाकात हुई थी, जिसमें आरिफ हबीब एंड मियाँ मंशा साहब थे, MCB वाले, आपको याद होगा ये उस वक्त की बात है जब असद उमर फाइनेंस मिनिस्टर थे।
हम्म। हम्म। ये PTI के शुरू के दौर की बात है।
तो उन्होंने 50,000, PTI के शुरू के दौर की बात है, 50,000 रुपये वो लगाई थी शर्त, CNIC दें, और फिर बाद में बड़ा हुआ इस पर वावेला।
हाँ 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 हाँ, वो तमाशा बन गया था उसमें।
उसमें वो जो बिजनेसमैन थे उन्होंने कहा था
रिटेलर को कहा था कि आप 50,000 रुपये से ऊपर कोई सौदा ले रहा है, सामान ले रहा है, तो उससे शनाख्ती कार्ड की कॉपी लेके हमें जमा कराएं।
हाँ उससे शनाख्ती कार्ड की कॉपी हमें जमा करवाएं। हाँ, अब ऐसे ऐसे कारनामे भी हुए हैं <laughs> क्या अल्लाह मालिक है।
हम्म। <laughs>
लेकिन अब देखें उन बिजनेसमैनों ने जो है वो बाजवा साहब को फिर कहा कि आप स्मगलिंग वगैरह रुकवाएं, उस पर उन्होंने बताया।
हम्म।
लेकिन बाजवा साहब ने एक बड़ी अहम बात की, उन्होंने कहा कि आप अभी तक टेक्सटाइल पर रुके हुए हैं और टेक्सटाइल हमारी जो है इतनी एक्सपोर्ट हो नहीं रही, तो हम क्यों ना ऐसी इंडस्ट्री की तरफ जाएं जिसमें आलमी मार्केट में हमारा नाम बने। और IT का उन्होंने जिक्र किया, ठीक है।
हम्म।
अब अभी वीडियोस अब देखें, वो उस वक्त समझते थे, ये I think आज से 4-5 साल पहले की बात है, 2018 की 19 की होगी बात।
हाँ, 2018 की बात होगी, 19 की होगी।
तो उस वक्त सारी चीज़ें ये चल रही थी हमारे जो
और सर आपकी जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, मैं उस तरफ अभी जाना नहीं चाह रहा, वो कितनी सब्सिडी खाते हैं और वो कितने पुराने ज़माने की मशीनें लगा के कितनी कम एफिशिएंसी है, कितना कम आउटपुट है, और वो फिर एक्सपोर्ट करके समझते हैं कि पूरे मुल्क पे ज़रा एक बहुत बड़ा एहसान कर दिया है।
हाँ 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 जी हाँ
बाद में वो उस तरफ नहीं जाता।
जी
हम इधर आते हैं कि आपकी कुछ स्टोरीज हमने देखी तो बड़ी शानदार थी, ख़ासतौर पे एक स्टोरी जिसमें आपने एक साहब का इंटरव्यू किया तो बिछड़े हुए लोगों को मिलाते थे कि कुछ हिंदुस्तान से, बांग्लादेश से, दीगर ममालिक में जो लोग एक दूसरे से बिछड़ गए थे किसी वजह से, उनका कनेक्शन करवाते थे।
जी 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 जी।
वो स्टोरी बताएं।
अच्छा, वो कुछ ऐसे थे कि वैसे तो बहुत स्टोरीज़ की और सैकड़ों स्टोरीज़ की प्रोग्राम, लेकिन कुछ ऐसे हैं कि जो मैं समझता हूँ कि मैं उसको मैंने नोट भी किया, my pride assignments, कि जिस पर बड़ा फ़ख्र है।
हम्म।
ये वलीउल्लाह मारूफ़ हैं और ये एक नौजवान हैं, मदरसा से फ़ारिग़ुल तहसील हैं, मंगूपीर कराची के इलाके से इनका ताल्लुक़ है।
2 साल पहले, आजकल तो माशाल्लाह हर कोई इनके नाम से वाकिफ़ है, हर कोई जानता है, पता चला कि एक खातून थी जो कि बांग्लादेश से pakistan आ गई थी और उसकी सारी फैमिली बांग्लादेश में थी। तो इन्होंने डिजिटल का देखें, यहाँ पर भी डिजिटल का पॉजिटिव यूज़ हुआ।
हम्म।
इन्होंने उसकी वीडियो बनाई, वो वीडियो social media पर पब्लिश की, वो वीडियो वहाँ पर बांग्लादेश में किसी उसी फैमिली के किसी और शख्स ने देखी, उसने फिर राब्ता करवाया और फिर खातून यहाँ pakistan से बांग्लादेश चली गई कई सालों बाद। और अब तक ये वलीउल्लाह मारूफ तकरीबन 80 से ज़ायद इसी तरह फैमिलीज़ को अभी हमने कुछ दिन पहले इंटरव्यू किया है, हमीदा बानो नामी खातून है, तो वो इंडिया से उसको भेजा गया था 20 साल पहले, यानी इंडिया में एजेंट ने दुबई भेजा था दुबई के लिए और उसको छोड़ pakistan दिया, और वो 20 सालों से pakistan में थी और धक्के खा रही थी, और अब उसका अपनी फैमिली से राब्ता हुआ है और अब दोनों,
अरे वाह। अच्छा, तो वो 20 साल जो pakistan में रही, उनका कोई दस्तावेज़ थी, क्या वीज़ा था?
हाँ सब कुछ है, सब कुछ है,
नहीं, 20 साल का वीज़ा कैसे मिला उनको?
वीज़ा नहीं मिला ना, वो तो उसे उतार दिया, जाना दुबई था, भेज pakistan दिया।
अच्छा, बस वो अल्लाह तवक्कल ही pakistan में रह रही थी।
pakistan अल्लाह तवक्कल ही pakistan में रह रही थी, उनकी 50 साल एज थी जब वो आई थी।
मुमलिकत खुदा था pakistan तो।
ममलिकत खुदा था, हम तो सबको welcome करते हैं, गले लगाते हैं, हाँ।
हाँ। <laughs>
<laughs> फिर कुछ हमें जो है ना वो ज़्यादा दबोच भी लेते हैं। तो बहरहाल वो 50 साल उनकी एज थी और फिर वो 20 साल यहाँ पर रहीं।
हम्म।
अब दोनों हकाम जो हैं उनमें pakistan इंडियन गवर्नमेंट ने इस पर काम किया, उम्मीद है वापस चल जाएंगे। बात ये बता रहा था कि वो अब देखें, वो नौजवान जो कि मदरसा से फ़ारिगुल तहसील है, कराची के मंगू पीर जैसे इलाके से बिलोंग करता है, और उसने डिजिटल मीडिया का पॉजिटिव यूज़ किया और 80 से ज़ायद लोगों को जो है वो अपने प्यारों को यहाँ से उठाकर दूसरे मुल्कों में भेज दिया, अपनों को साथ मिला दिया।
हम्म। क्या कहना।
अब माशाअल्लाह मेरा वो मुझे ये एज़ाज़ हासिल हुआ कि मैंने उसका पहला इंटरव्यू किया और उसके बाद फिर international media, BBC, Voice of America, सब ने ही, एंड कुछ दिन पहले बल्कि सलीम साफ़ी साहब ने भी उनको ले गया हुआ था प्रोग्राम में, जिरगा में।
हम्म।
तो ये एक मैं समझता हूँ एक बड़ी प्राइड असाइनमेंट है।
क्या बात है।
इसके अलावा भी और बहुत सारी हैं, कोविड।
कुछ इंटरेस्टिंग स्टोरीज बताएं ना। अच्छी वाली स्टोरीज तो हमें बहुत सारी याद है, जो आपकी कुछ दिलचस्प स्टोरीज हैं।
अच्छा <laughs> दिलचस्प स्टोरी का नाम आता तो मेरे दोस्त जो है ना वो अक्सर मेरा जिक्र करते हैं, वो कहते हैं हरीम शाह की जो है ना स्टोरी सबसे पहले मंशा की आती है।
<laughs> आप वहाँ पहुँच गए। <laughs> हाँ।
तो वो मुझे ये भी एज़ाज़ हासिल है कि हाजी हबीब अतारी साहब हूँ, मुफ्ती तारिक मसूद साहब हूँ, यहाँ ऑफ the school वाले नजम साहब हूँ, या उधर हरीम शाह हो, तो हम सब की स्टोरीज़ को जो है ना <laughs>
आपने एक ही सांस में सारे नाम ले लिए। अल्लाह अकबर। आप अब मुझे कहाँ प्लेस कर रहे हैं, मुझे बता रहे हैं। वो अल्लामा इकबाल का एक शेर है कि वो अपनी लामकानी में रहे मस्त, मुझे इतना बता दे मैं कहाँ हूँ।
जी,
<laughs> तो आपने मुझे कौन से वाले खाने में डाला है।
तो वो ये है कि बहरहाल बहुत सारे जो हैं वो इंटरव्यू इंटरेस्टिंग रहे और बहुत मज़े वाले भी रहे।
<laughs>
जैसे हरीम के साथ इंटरव्यू था, तो मैं हरीम के साथ इंटरव्यू करने जा रहा था, मुफ्ती कवी के साथ इसकी कोई झड़प हुई थी, थप्पड़ मारा था। तो मेरे दोस्त हैं यासिर मिर्ज़ा, वो भी मीडिया से, उन्होंने कहा यार इससे पूछना, इसकी इंगेजमेंट की खबर चल रही है हरीम की, तो इनसे पूछना। जब हम गए तो हरीम ने कहा जी हमने तो वो मैंने शादी कर ली है, तो फ़लाँ शख्स है और वो पीपल्स पार्टी से है और वो कराची से ताल्लुक़ है। तो फिर हमने वो इंटरव्यू किया, वो इंटरव्यू इतना वायरल हुआ, यानी वो उस वक्त समझे कराची की सियासत में हलचल थी, और मुझे वो तो मिलियंस में गई, यानी मिलियंस में गई।
कितने व्यूज़ आए आपको? <laughs> अच्छा, मिलियन।
लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि सारी मीडिया इंडस्ट्री की मुझे कॉल्स, कौन है हस्बैंड? मैंने कहा कि मुझे तो नहीं पता, ये तो हरीम को पता होगा।
80 के करीब MPAs की मुझे कॉल्स आई, कौन है, कौन है, वो कौन है, ठीक है
अल्लाह। मतलब देखिए हमारे जो बाअसर लोग हैं उनका मसला ज़िंदगी का क्या है।
कि क्या मसला है। हाँ, अब उसके मसले के पीछे भी क्या है वो भी जो है वो वही जानते हैं।
<laughs> अल्लाह।
बहरहाल ये एक इंटरेस्टिंग थी, बड़ा मज़ा है हमारे लिए तो। इंटरेस्टिंग आपको पता है एक ब्रेकिंग होती है,
तो अली बाबा के साथ भी 40 चोर थे, आपको 80 की कॉल आ गई।
80 की कॉल आ गई।
<laughs>
तो इसके अलावा बड़ी अच्छी एक अली तरीन लड़का था, उसकी मुझे कॉल आई, वो ब्लाइंड है, उसने कॉल की, जी अली तरीन बात कर रहा हूँ।
कौन अली तरीन, जहांगीर तरीन के बेटे जो हैं?
मैं भी यही समझा था जब कॉल आई, उन्होंने कॉल की अली तरीन बात करो, मैंने कहा जहांगीर तरीन साहब के साहबज़ादे, नहीं नहीं अली तरीन कराची से बात कर रहा हूँ और मैं ब्लाइंड हूँ और मैं और मेरी बहन मिलकर जो है वो इस तरह खाना बनाते हैं और बेचते हैं।
अच्छा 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 अच्छा।
तो मैंने फ़ौरी इंटरव्यू किया, वो भी इतना वायरल हुआ, कोविड के दिन थे और मेन स्ट्रीम मीडिया ने, इंटरनेशनल मीडिया ने उठाया। तो बेसिकली मैं तो देखें अपने तौर पर वो असाइनमेंट, वैसे प्रोग्राम्स कल चलते रहते हैं।
हम्म।
अब तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं वाहिद जर्नलिस्ट हूँ जो अदारों के साथ कर रहा हूँ और मैंने नेवी के साथ इतने प्रोग्राम्स किए, फोर्सेस के साथ, आर्मी के साथ किए, बॉर्डर साइड से किए, लेकिन मैं अपने लिए वो
क्या बात है। अच्छा, वो जो बॉर्डर साइड वाला एक्सपीरियंस बताएं, वो वहाँ पर कोई ईद वहाँ पे की आपने कुछ वक्त गुजारा लोगों के साथ, तो कैसा वो एनवायरनमेंट होता है?
जी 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 ईद एक अभी लास्ट प्रोग्राम बॉर्डर का मैं समझता हूँ कि pakistan में एक तरफ तो बड़ी तनकीद भी होती है अदारों पर और अदारों की जो सियासी तौर पर मुदाखलत होती है उस पर, लेकिन दूसरी जानिब जो अदारों की कंट्रीब्यूशन है, मैं आपको बताऊं कि फ़्लड के दौरान हमने नेवी के साथ प्रोग्राम किया, नेवी की इसके मरीन्स के साथ किया, और जब हम यहाँ से हेलीकॉप्टर से गए थे तो KN Shah का इलाका था, खैरपुर नाथन शाह, हमने हेलीकॉप्टर से देखा कि वहाँ पर सारे का सारा एरिया अंडर वाटर था और वहाँ पर फोर्सेस के अलावा, फोर्सेस से मुराद है क्योंकि फोर्सेस के पास मशीनरी होती है, वहाँ हॉवरक्राफ्ट चल रहा था, वहाँ जूलो बोट चल रही थी, वहाँ पर हेलीकॉप्टर थे, वहाँ पर pakistan की कोई और किसी भी वेलफेयर या किसी NGO का काम ही नहीं था।
अल्लाह। हम्म। आप कैसे पहुँचेंगे?
वहाँ पहुँचेंगे तो लोगों को देंगे। तो वहाँ हमने जब इंटरव्यूज़ किए, मुझे अच्छी तरह याद है कि हम जूलो बोट पर गए थे मैरीन्स के साथ, तो जब हम वहाँ उतरे तो एक ना वो तोदा सा बना हुआ था मट्टी का और उसके ऊपर लोग ऐसे जमा थे और अतराफ़ में पानी ही पानी था। तो अगर हम ना पहुँचते तो शायद तोदा भी बह जाता, पानी की नज़र हो जाता। तो वहाँ पर सिर्फ नेवी पहुँची। तो एक तो ये है, सेकंड बॉर्डर के ऊपर, बॉर्डर का देखें हम प्रोग्राम के लिए जाते हैं एक दिन के लिए, 2 दिन के लिए। अभी हम लास्ट टाइम थर में गए हुए थे और वहाँ पर ऐसा इन्वायरमेंट होता है कि हम शहरों में, ये हकीकी तौर पर जब वो कहते हैं ना हम ये शहरों में हैं तो वो बॉर्डर पर ड्यूटी दे रहे हैं तो हम आराम से रह रहे हैं, हम शहरों में हमें अपने खाने की पसंद की हर चीज़ मिल जाती है फौरी तौर पर, कुछ भी खाना है, चाय पीनी है, कोल्ड ड्रिंक पीनी है, KFC खाना है, कुछ भी हमने खाना मिल जाता है।
हाँ। एक आरामदेह ज़िंदगी है। हम्म।
वहाँ पर हम यहाँ सुबह निकले, दोपहर को पहुँचे, प्रोग्राम किया, हम थके हुए थे और हमारा यही था कि हमें कोई खाना कराची की तरह सही अच्छा सा मिले, 2-3 चैनल वाले थे हम।
हम्म।
तो वहाँ पर कोई मार्केट नहीं थी करीब करीब, तो वहाँ उन्होंने बड़ी अच्छा खाना बहुत अच्छा बनाया, भिंडी बनाई, सब्ज़ी, चिकन भी था। फिर मैं पूछ रहा था कि ये कैसे बना, उन्होंने बताया कि ये हमारी अपनी भिंडी लगी हुई है।
हम्म।
वहाँ पर बिल्कुल हम बॉर्डर के ऊपर थे, 0 पॉइंट पर, सामने इंडियन बॉर्डर था। फिर बताया उन्होंने कि ये हमने देसी मुर्गा अपना जो है वो बनाया है आपके लिए पकड़ कर। तो वहाँ पर रहना, वहाँ पर एनवायरनमेंट, और ज़ाहिर है हर वक्त वहाँ यूनिट तो है, हर वक्त वहाँ पर जवान अपनी जो है ड्यूटी तो सर अंजाम दे रहे हैं।
बहुत सख्त ड्यूटी है,
तो ईद के दिन हों और ईद के दिनों में आप इस कदर अपने घर वालों से दूर हों और फिर इस तरह, तो I think अदारे की जितनी भी इस पर तो
अपने घर वालों से दूर, अपने प्यार से दूर। नहीं, ज़ाहिर है कि जो वो लोग जो ड्यूटी दे रहे हैं उनको तो हमारा सलाम है। और इतनी सख्त ड्यूटी करना कि आप जैसे बता रहे हैं कि एक दो दिन वहाँ पर सर्वाइव करना, रहना एक मुश्किल काम है।
जी
और वो जवान जो बॉर्डर पे है वो ज़ाहिर है पूरी अपनी ज़िंदगी गुजार रहा है वहाँ पे।
जी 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 ऐसे ही है। और देखना आज भी वो चेयर लिफ्ट वाला जो वाक़या हुआ है वहाँ पर भी वो, तो I think जो कंट्रीब्यूशन है, जो अदारों की मेहनत है, जो अदारों का काम है, वो तो इस कदर है कि उसको जितना भी अप्रिशिएट किया जाए, ट्रिब्यूट किया जाए, वो कम है।
हाँ, आज आर्मी गई है बचाने के लिए। बिल्कुल,
तो ये माशाल्लाह ये तो प्रोग्राम अभी आगे डिफेंस डे आ रहे हैं तो और मज़ीद अच्छे प्रोग्राम्स आएंगे।
इंशाअल्लाह।
और हमारा भी मकसद ये होता है कि देखें ये अदारे हमारे हैं, हम पाकिस्तानी हैं, हमारे पास आईडी कार्ड पाकिस्तानी है, हमें कोई अच्छा नहीं लगता, हम तनकीद भी करते हैं, हमें किसी बात पर एतराज़ है हम तनकीद भी करते हैं, और तनकीद इसलिए की जाती है कि उसकी असलाह हो, वो बेहतर हो। अब बाप भी होता है तो वो डांटता है बच्चों को, बच्चे भी हैं तो वो बाप को आगे से नखरे दिखाते हैं, मुझे ये, हाँ मुझे ये लेकर दो, ये लेकर दो।
कोई शिकायत करते ही हैं।
तो I think मैं तो बड़ा वो समझता हूँ कि कंफर्ट भी फील करता हूँ, जो चीज़ अच्छी ना लगे या जो समझे कि ये ऐसे नहीं ऐसे होना चाहिए, वो बताते भी हैं। अदारे हैं, उनका अपना भी वर्क होता है। समटाइम हमारे पास flow of information one sided होता है, बहुत कम होता है, उनके पास एक प्रॉपर इंफॉर्मेशन होती है, और अगर इस गिलास को अगर हम एक तरफ से देख रहे हैं तो वो चारों तरफ से देख रहे हैं।
हाँ
तो ये चीज़ों को थोड़ा सा अंडरस्टैंड करने वाली भी बात होती है।
हाँ, लय जितने बड़े पर्सपेक्टिव से वो रियासत के मसाइल को देखते हैं, हम नहीं देख सकते।
जी जी। तो हमने ओवरऑल अगर हम वाइड अपना व्यू रखें तो वाइड एंगल अगर हम देखें या बर्ड व्यू से देखें तो हमने ओवरऑल तो पाकिस्तानी है। फ़िलहाल हमारी पैदाइश pakistan में हुई, हमारे आबा अजदाद पाकिस्तानी थे, बहुत सारे लोगों ने कुर्बानियाँ दी इसी pakistan के लिए, और जहाँ उन्होंने कुर्बानियाँ दी उस वक्त अपने खून की दी, तो आज हमारी कुर्बानी ये है कि चले हम कहीं ना कहीं जो है जो भी अपना रोल है वो अदा कर सकें।
बेशक। सही से अदा करें।
जी
अल्लाह ताला इस मुल्क को सलामत रखे और जो ये मुश्किल हालात हैं इंशाअल्लाह निकल जाएंगे। कौमों की ज़िंदगी में इस तरह के मसाइल आते हैं, मसाइब आते हैं।
हाँ इंशाअल्लाह।
और 76 साल pakistan को हुए हैं, ये कोई 7600 साल तो हुए नहीं हमें बने हुए। और कौमों की ज़िंदगी में 76 साल का अरसा कोई बड़ा होता नहीं है।
जी। कोई इंसान की वो अक्सर हाँ एक्चुअली बहुत सारे नौजवान जी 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 जी
अभी हमारा एक इन्फेंसी पीरियड है ये। थोड़ा सा ऑप्टिमिज्म की भी बहुत ज़रूरत है क्योंकि हम लोग बहुत ज़्यादा नेगेटिव बातें करते रहते हैं। लेकिन इस मुल्क में और शायद दुनिया भर में एक मसला बहुत है डिजिटल मीडिया से कनेक्टेड, वो है Fake news का।
जी
अब आप देखते हैं कि इदारों के खिलाफ हवालों से भी Fake news आ जाती है और सियासी एरिना में भी Fake news चल रही है। और अब तो यहाँ तक मसला हो गया, हम यहाँ पर ना अल्हम्दुलिल्लाह 2600 तलबा और तालिबात को पढ़ा रहे हैं, तो उनके एग्ज़ाम के हवाले से Fake news आ जाती है।
जी
और ये हर साल होता है कि कोई फेसबुक पे एक पेज बन जाता है, उनका आउटलुक ऐसा होता है कि वो लगता है कि वो ऑफिशियल पेज है किसी बोर्ड का।
जी जी जी
और वो अब तो ये मसला क्या हो गया, तो ब्लू टिक होता है ना, वो क्या कहते हैं, नाम के अंदर ही ब्लू टिक जैसे एक साइन लगा देते हैं, वो आप जानते ही हैं।
जी
तो वो उससे कुछ जो बच्चे होते हैं या जो बच्चे ज़रा ज़्यादा social media को, Fake news को नहीं समझ पाते, वो उसके ज़रा ट्रैप में आ जाते हैं।
जी जी
अब वो खबरें चला देते हैं कि यार कि एग्ज़ाम कैंसिल हो गया है, एग्ज़ाम का जो है वो पेपर कल होगा, पेपर परसों होगा, हालांकि वो कोई खबर आती नहीं है।
जी जी
तो आप एज अ जर्नलिस्ट किस तरह से देखते हैं Fake news के मसले को और pakistan में क्या करने की ज़रूरत है कि जिससे लोगों में अवेयरनेस भी आए और कोई भरपूर इस तरह का काम भी हो कि हर वक्त हम censorship की बात ना करें, क्योंकि आप social media को कंट्रोल करने के लिए censorship के बजाय अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी मॉडल पे लेके जाएँ तो वो क्या ज़्यादा बेहतर नहीं है?
जी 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 बिल्कुल ऐसे ही है। I think fake news वाला वो ज़ाहिर है एक चीज़ें इतना बड़ा फ़्लो है एंड social media इतने यानी फेसबुक की इतनी ज़्यादा रीच है, इतनी ज़्यादा ट्रैफिक है, Fake news वाला एक इशू है, लेकिन ये ऐसा इशू नहीं है कि इसका कोई सोल्यूशन ना हो, बड़ा आसान है।
हम्म हम्म
अब मैं आपको बताऊं कि जैसे एक तरफ तो हम खुद ज़ाती तौर पर, यानी मैं उर्दू पॉइंट पर जैसे 1000 से ज़ायद प्रोग्राम कर चुका हूँ और हर प्रोग्राम में कोई ऐसा हमारा प्रोग्राम नहीं होता जो कि किसी भी फेक चीज़ पर मबनी हो। हमारे ग्रुप में डिस्कशन हो रही होती है। एक स्टोरी आई, वायरल हुई कि एक खातून थी, उसने अपने 2 माह का बच्चा जो है वो सेकंड फ्लोर से नीचे फेंक दिया।
हम्म। अल्लाह।
अच्छा, वो बलोच कॉलोनी पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट हुआ। अब मैं वहाँ पर गया तो मुझे पता चला कि वो 2 माह का नहीं था और उसने सिर्फ अंदर से बाहर रख दिया दरवाजे के आगे।
अच्छा, ओके, यानी कि वो गेट पे रख दिया।
हाँ हाँ, ये जस्ट कहानी थी। हाँ, गेट पे रख दिया। अब वो मैंने कहा SHO को कहाँ है लड़का लड़की, वो कहते हैं इधर ही है, अंदर ही है।
सही।
मैंने कहा ओके ठीक है। तो उसको मैंने आगे रिपोर्ट भी नहीं किया, ये रिपोर्ट ऐसे ही किया कि बस सारा ये वाक़या था तो ऐसा हो गया।
हम्म
यानी एक तो वो नेगेटिव चीज़ थी, बस ठीक है, उसने बाहर से अंदर से बाहर रख दी है, अब वो हो तौबा करें तो अल्लाह उन्हें माफ़ करें।
हम्म।
दूसरी तरफ ये है कि मैं फेंक दी है, तो ये बिल्कुल एक फेक थी।
मतलब वही कहानी बना दी कि बच्चे को फेंक दिया है। ओके। हाँ।
कुछ अदारे इस पर काम भी कर रहे हैं, कुछ अच्छे पेजेस भी हैं, जैसे उर्दू पॉइंट को इसीलिए ये एज़ाज़ हासिल है कि हमने अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ाना की सैकड़ों स्टोरीज़ लगती हैं और कोई भी स्टोरी ऐसी नहीं होती जो फेक हो।
हम्म
यानी अक्सर होता ये है कि कोई स्टोरी चल रही होती है और हम उसका एक्चुअल फेस ही लेकर आते हैं कि इसमें हुआ क्या है एक्चुअल, कि इसमें ये स्टोरी नहीं है, ये स्टोरी है।
हम्म
दूसरी तरफ मैं समझता हूँ कि जो आपने कहा कि वो जो Fake news के पेजेस पर वो रिज़ल्ट वगैरह लग जाता है, अदारों को भी चाहिए, जो कि अभी बहुत काफ़ी हद तक बेहतर हो कि हर अदारे ने अपना अपना पेज बना लिया।
हम्म
अब देखें ना कि बहुत सारे मिनिस्टर थे, एक बहुत बड़े कॉन्स्टिट्यूशनल ओहदे पर भी थे, बड़े अच्छे दोस्त हैं, उनका ट्विटर अकाउंट नहीं था बना हुआ, तो हमने कहा जी आप ट्विटर अकाउंट बनाएं।
हम्म
तो जब अदारे वो थोड़ा सा इसमें सुस्त रवि का मुज़ाहरा करेंगे या मुख्तलिफ जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जैसे पंजाब पुलिस का ट्विटर बना है, यहाँ पर जो है वो काफ़ी देर बाद बना है, इस तरह हर अदारे का ट्विटर अकाउंट होगा, ऑफिशियल अकाउंट होगा, तो वहाँ से आपको अप्रोप्रिएट जो रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन है वो मिल जाएगी।
हम्म ये बहुत ज़रूरी बात कह रहे हैं कि जितने भी मशहूर हमारी पर्सनैलिटीज़ हैं या मिनिस्टर्स हैं, इदारे हैं, इनके अपने ऑफिशियल पेज तो एक्टिव हो।
जी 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 देखें ना, अनवर मकसूद साहब का कितने वो फेक बने हुए थे, हाँ <laughs> 1000 बने हुए थे।
और यार उनके तो कोई 1000 फेक अकाउंट बने हुए हैं अभी भी। <laughs> अभी भी हैं कोई।
तो सम टाइम होता ऐसा है कि फेक अकाउंट बनवा कर उसको ही वेरीफाइड करवा लेते हैं।
हाँ, वो तो भाई अजीब अजीब उनके साथ काम हुए।
हाँ
उन्होंने एक दफ़ा वो वीडियो निकाली जिसके अंदर अपना ना वो सही एक हैंडल बताया ट्विटर का, और शायद वो भी अब पेज बंद हो गया है।
हाँ जी जी जी
तो लोगों ने क्या किया, उसको एडिट कर दिया, उसको फज कर दिया, और जो अपने अपने पेजेस पे वो जाके वीडियो लगा दी, और जो भी उनके हैंडल का नाम था उसके आगे 01 की जगह 02 लगा दिया, किसने 001 लगा दिया।
जी
तो इस पे हवाले से जो हमारी तंजीमें हैं, NGOs वगैरह, वो राब्ता करती हैं आपसे। तो मेरी तो गुजारिश ये होगी ना कि ऐसे लोगों से अगर ट्रेनिंग्स करवाई जाए इदारों में, मीडिया हाउसेज में, तालीमी इदारों में, बल्कि हम कोशिश करेंगे कि आपके यहाँ पे off the school में भी कोई सेशन करवाएं कि जिससे बच्चों को मालूम हो कि भाई कि Fake news कितना बड़ा अलमिया है और ये जो एक गलत नैरेटिव सेटिंग के अंदर कितना जो है ख़तरनाक रोल प्ले कर रहा है Fake news.
जी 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 श्योर जी। हाँ बिल्कुल ऐसे ही है। देखिए अनफॉर्चुनेटली pakistan में जब डिजिटल मीडिया ग्रो कर रहा था 2016-17 की बात है, तो उसी वक्त एक प्रॉपर डिजिटल मीडिया को पॉलिटिकली एक एजेंडे के तौर पर, एक प्रोपागंडे के तौर पर इस्तेमाल किया गया और पूरी की पूरी यूथ को एक रॉन्ग ट्रैक पर डाल दिया गया। सही है, ये तो काम बड़े पैमाने पर हुआ। ये जो Fake news, यूथ नहीं, यूथ तो हमारी यूथ है, यूथ हमारे लिटरेट यूथ है।
यूथ खिलाफ हो जाएगी आपकी इन बातों से। <laughs> आपने फ़ौरन से यूटर्न ले लिया।
हाँ <laughs> मैं तो ये कह रहा हूँ कि देखिए फेक के ऊपर ना, कि जब Fake news की बात हो रही है तो एक गलत, अब साइफर पर हम क्या बात करें, हाँ तो हम पॉलिटिक्स की तरफ नहीं जाना चाहते, लेकिन हम ये कह रहे हैं कि जो एक्चुअल, जो रियल न्यूज़ है, करेक्ट न्यूज़ है, इसमें मेन स्ट्रीम को एक बड़ा क्रेडिट जाता है, हमारे प्रिंट मीडिया को ये क्रेडिट बहुत बड़ा जाता है कि वहाँ पर बहुत कम ऐसा होता है कि इस तरह की कोई Fake news जो है वो चली जाए।
<laughs> हाँ। देखिए प्रिंट मीडिया के पास टाइम होता है ना। सो मैंने काम किया अखबार में कुछ 5-6 साल, तो मैंने ये रियलाइज़ किया कि भाई वहाँ पर हमारे पास ख़बर को सोचने का, उसको जो है बरतने का, एडिट करने का, एंगल निकालने का।
जी, वक्त होता है। जी जी जी
फिर जब मैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में आया चैनल में काम करने के लिए, तो फिर मुझे रियलाइज़ हुआ कि यार यहाँ तो हमारे पास टाइम ही नहीं है।
हम्म
अच्छा, अब उससे आगे अब आप लोग हैं कि डिजिटल मीडिया, आप लोगों ने यहाँ पर आप ही रिपोर्टर हैं, आप ही एडिटर हैं, आप ही कैमरामैन हैं, आप वन मैन आर्मी है ना, कि आप एक चलता फिरता न्यूज़ पैकेज है, आपने वो खबर बना के चला देनी है।
हम्म हम्म जी
तो ये जो टाइम का भी एक मसला है डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ, उसको कैसे हल करते हैं आप लोग?
जी। बेसिकली देखें, अगर डिजिटल की आप स्पेस देखें ना, जो गैप था एक्चुअली, तो वो गैप कवर हुआ ना, जो प्रिंट का गैप था वो आगे टीवी ने कवर किया।
हाँ
अब जो टीवी का गैप था वो आगे डिजिटल ने कवर किया।
सही।
और वो जो टीवी का गैप था जिसमें बहुत ज़्यादा एडिटिंग होती थी, जिसमें बहुत सारी चीज़ें देखी जाती थी, फ्रेम वगैरह, अब डिजिटल में लोग ये नहीं देखते।
हाँ।
अब देखें कि अक्सर वीडियोज़, मैं अब जब हमारी शूट पर बात होती है तो मैं ये कहता हूँ कि जो वीडियो मोबाइल से बनी होगी ना, वो एज़ कम्पेयर टू कैमरे के वो ज़्यादा वायरल होगी। लोग देखते हैं सादा सादा, वो जो साइलेंट वीडियोज़ होती हैं, अक्सर वो बॉलीवुड के वो निकल रहे होते हैं, जो अदाकार हैं, स्टार्स हैं, वो संजय दत्त चलते हुए जा रहे हैं, तो वो उनकी जस्ट सादा वीडियो बनी है कुछ सेकंड की, कुछ मिनट्स की, तो वो ज़्यादा वायरल हो रही होती है।
हाँ, और उसमें वो ज़्यादा नहीं, आजकल एक आवाज़ वाली वीडियो भी बहुत वायरल हुई है।
तो बेसिकली
आप बता रहे थे मुझे भी हमारे पॉडकास्ट से पहले कि 12.3 मिलियन व्यूज़ आ गए उस।
जी जी जी, वो तो जवान पंजाब पुलिस का आजकल छाया हुआ है, जिसने माशाल्लाह आईजी साहब की बड़ी अच्छे अल्फाज में तारीफ़ की है।
<laughs>
तब देखें ना वो वीडियो, अच्छा वो वीडियो मैंने कल ही देखी, मैं ये ढूंढ रहा था कि ये एक्चुअल किस पेज पर गई और मुझे पेज मिला और वो मोर देन 12 मिलियन देखी जा चुकी है। और आप अंदाज़ा लगाएं, अब मैं देखें हैरान हो रहा था यहाँ प्रोफेशनलिज्म की, मैंने कहा कि सारी चीज़ें एक तरफ, उस आदमी ने या उस वो जिसने डाली है वीडियो उसने गालियों समेत एज it is डाल दी, As it is जाने दी, और फिर एज it is वो पूरे मुल्क में।
As it is. अच्छा, 12.3 मिलियन तो उसके अपने पेज पे आप बता रहे हैं व्यूज़ आए हैं, और वो हर तरफ social media पे वही मीम्स बन रहे हैं और वो क्लिप्स बन रहे हैं और पता नहीं क्या क्या उस पर लिखा जा रहा है।
जी जी जी, हर तरफ मिलियंस में ही है। हाँ हाँ,
तो अब यहाँ पे देखिए ये मसला आता है ना कि एक बहुत बड़ा मसला है कि प्रिंट हो चाहे आपका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, वहाँ पर एक रोल होता है गेट कीपिंग का, एडिटर का काम होता है, न्यूज़ कंट्रोलर है ना वहाँ पर, कि जिसको पता है कि भाई मुझे फ़िल्टर कैसे लगाना है।
जी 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 जी
तो ये डिजिटल मीडिया के अंदर ये फ़िल्टर कैसे लगेगा? आप लोग तो चले उर्दू पॉइंट में एक इदारे के साथ काम करें तो एक गेट कीपिंग हो रही है, अभी तो हम हर आदमी शुरू हो गया है कंटेंट बनाना।
जी जी। I think ये जैसे कोई भी चीज़ आती है तो उसमें with the passage of time बहुत सारी चीज़ें फ़िल्टर्ड ऑटोमेटिकली हो जाती हैं। यानी आपको खुद पता चलता जाता है कि अब आपने चीज़ों को फ़िल्टर्ड करना है।
हम्म
अब देखिए, मैं अब यहाँ आपको बताता हूँ कि नादर अली की एग्जांपल दे देता हूँ। उसने प्रैंक से आगाज़ किया, अब वो पॉडकास्ट पे चला गया।
हम्म
पॉडकास्ट में भी उसके बाद वो जो बहुत सारे वो इश्यूज़ हुए, तो खुद ब खुद इंसान समझता है कि अब हमें बड़ा प्रोफेशनली, हाँ हाँ हाँ, जी जी जी, जो हाँ कोई पर्सनल था ऐसा, तो इंसान खुद ब खुद,
हम्म। जो एक सवाल उन्होंने पूछ लिया था वो मज़हब तब्दीली का, उस उन्होंने पूछ लिया था आप मुसलमान क्यों नहीं हो रही, ऐसे कुछ सवाल कर लिया था।
हाँ कुछ ऐसा सवाल था, यानी आप वो थोड़ा सा, तो वो अप्रोप्रिएट अब मेरे ज़हन में नहीं आ रहा, लेकिन इंसान खुद बहुत सीखता है, खुद बहुत समझता है।
हाँ। हम्म
तो ये अभी फिल्टर्ड, अभी देखें कि उर्दू पॉइंट है, डेली pakistan है और अदारे हैं, लेकिन उर्दू पॉइंट इसीलिए हमारा अदारा है कि हमारे माशाल्लाह देखें हम यहाँ पर होते हैं, इसके अलावा हमारे हेड हैं, हमारे प्रोडक्शन हेड होते हैं, तो एक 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 बंदा देख रहा होता है और उसके बाद फिर आगे जाती है।
हम्म
ये भी ऐसे ही होगा, अभी थोड़ा टाइम तो दें, थोड़ा सा चलेगा। ये जिसने वीडियो डाली इसकी एक वीडियो निकल गई, इसके बाद दूसरी वीडियो कैसे निकलेगी?
हम्म।
इसके लिए इसको दूसरी वीडियो के लिए इससे ज़्यादा कुछ करना पड़ेगा ना, इससे ज़्यादा किसी से गालियाँ निकलवानी पड़ेंगी ना।
हाँ। हम्म। <laughs>
<laughs> तो किससे निकलवाएगा? <laughs> वो फंस गया। <laughs> इससे ज़्यादा क्या दे सकते।
हाँ, इससे ज़्यादा आदमी क्या गाली दे सकता है वो तो। मतलब वो अजीब ही देखें, इसमें एक मसला अख़लाक़ी नौइयत का भी तो है ना कि अब ज़ाहिर है कि ये मतलब बदकलामी और बदतहज़ीबी हमारे यहाँ तो उसको बहुत ज़्यादा ही नापसंद किया जाता है, हर माशरे में नापसंद किया जाता है।
जी
हमारी कुछ रिवायत ज़रा और कंजर्वेटिव है।
जी जी जी
तो अब हम ये एक मसला खुद भी तो शायद हम शिकार है ना इसका कि हम उसको एंजॉय भी कर रहे हैं, इस पर हंस भी रहे हैं। ज़ाहिर है कि अब हम सब मजबूर ही हो गए हैं, अब क्या एक एब्सर्ड सिचुएशन हो गई ना पूरे मुल्क के अंदर कि हर चीज़ एब्सर्डाइज हो जाती है, यहाँ पर वल्गराइज हो जाती है, क्या करें।
जी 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 जी
तो अब ये जो हमारे जो नौजवान हैं जिनको आप कहते हैं यूथ गुमराह हो गई, <laughs> तो ये बहुत इंप्रेशनेबल होते हैं।
जी
अब वो अलग बहस है कि भाई कौन सा लीडर ठीक है, कौन सा बयानिया सच्चा है, कौन सा बयानिया झूठा है, वो तो ज़ाहिर है कि अवाम ने फैसला करना है।
जी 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 जी।
अगर मुल्क में इलेक्शन कभी हो गए तो वो फैसला कर लेंगे। लेकिन इन बच्चों की
अल्लाह करे अवाम ही फैसला करे।
हाँ, ये भी एक बड़ा मसला है।
<laughs>
चलें आगे छोड़ते हैं इस मसले को फ़िलहाल कि इन बच्चों की जो अखलाकी तरबियत है, जो अखलाकी मसाइल है ना, वो बहुत पेचीदा होते जा रहे हैं।
जी जी
और देखिए अब आप जानते हैं कि अब हम कोई बात बेएहतियाती से कर देंगे ना, अभी हम पकड़े जाएंगे यहाँ पे।
जी जी
मसला क्या है कि जो हम तस्वीर अब social media की ज़ीनत बनाते हैं, जो अपना कंटेंट हम डाल रहे हैं, अब एआई की वजह से ऐसे टूल्स आ गए हैं कि उन तस्वीरों को सेकंड्स में एडिट किया जाता है।
जी जी
आपको पता है कि ख़वातीन के साथ ख़ास तौर पर कितनी ज़्यादा विक्टिमाइजेशन होती है कि वो तस्वीर लेकर उसको तब्दील कर ली, फिर ख़ानदानों में झगड़े हो गए, एक मुसीबत बन गई।
जी
तो अब ये जो सोसाइटी के अंदर एक भूचाल जो social media लेके आया है कि जहाँ पर इसकी बहुत सी ज़रूरत है हमें, ज़ाहिर है कि हम आप भी हम भी इक्वली इस मसले में उलझे हुए हैं और शायद हमारी रोज़ी रोटी भी इसी काम के साथ ही चल रही है।
जी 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 जी
लेकिन अखलाकी तौर पर क्या करेंगे इस सोसाइटी का, इस माशरे का, इन बच्चों को किस तरह से इस तूफ़ान से बचाएंगे? क्योंकि मैं अपने बच्चों के लिए सोचता हूँ ना कि मैं कैसे उनको जो है ना इस सारे इस तूफ़ान से बचा कर किसी अखलाकी नौइयत की बात सिखा सकूँगा।
जी। बेसिकली देखें, अब ये टेक्नोलॉजी है और वक्त की ज़रूरत है, इसे भागा तो जा नहीं सकता, इसे जान छुड़ाई नहीं जा सकती।
राय फ़रार तो नहीं है कोई।
लेकिन ये है कि इसमें इसका पॉजिटिव यूज़ रहेगा और वो बड़ी अब देखें कि यूथ जो है ना, मैं तो pakistan के यूथ के हवाले से जो कि हमारे नौजवान है, जो 97 की बाद वाली पैदाइश है, वो तो यार पूरी दुनिया के लिए एक चैलेंज है, लेकिन ये बड़े पैशनेट भी हैं, ये बड़े टैलेंटेड भी हैं। बात यह कि इन तक जो एक चीज़ पहुंच रही है ना, इन्होंने उस चीज़ को अंडरस्टैंड किया और उसके बाद अपना एक माइंडसेट बनाया। अब जहाँ तक ये बात है कि हम अपना डिजिटल को कैसे अपने बच्चों को या इससे कैसे रख सकेंगे, अब देखें कि मैं अक्सर इस्लाम 360 ऐप है, वो ज़ाहिद छीपा भाई ने बनाई थी, वो मैं अक्सर जो है वो मैं जब यूनिवर्सिटी में था तो मैं जाते हुए पढ़ा करता था, तो ये भी एक डिजिटल है।
ज़ाहिद भाई की।
मेरे एक दोस्त हैं, वो लंदन में होते हैं, उनका कज़न है और वो बाय बर्थ वहाँ का है लंदन से, तो उसकी 22-23 साल एज होगी, वो घर से 5 किलोमीटर दूर जाता है मस्जिद में नमाज के लिए, ठीक है। तो डिजिटल का जो पॉजिटिव इस्तेमाल है, यानी आप मस्जिद दे सकते हैं, आप ऑनलाइन तिलावत कर सकते हैं, आप इससे बहुत अच्छा देख सकते हैं कि आपने किस तरह का कंटेंट बनाना है।
हाँ बिल्कुल।
और सबसे अहम चीज़ है हुकूमत की तरफ से कुछ रेगुलेशंस। ये कोई हल नहीं है कि आप बंद कर दें, आप बैन कर दें। देखें टीवी के ऊपर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर कैमरा है ना, तो चीज़ें कवर होती हैं। डिजिटल पर अभी तक कोई ऐसी रेगुलेटरी बॉडी नहीं है।
हाँ, अब यही मसला है कि वो कैसे होगा, फिर उसमें ज़ाहिर है ये बहस उठेगी कि रियासत उसके अंदर कितनी मुदाखलत करती है, कितनी censorship लेके आती है, वो कंट्रोल कर रही है, कंटेंट जो है वो सेंसर हो रहा है, तो ज़ाहिर है ये तो एक बहस चलती रहेगी।
हाँ। लेकिन I think जो आप अपनी गाइडलाइन देखें ना डिजिटल प्लेटफॉर्म्स की, यानी गूगल की, यूट्यूब की, फेसबुक की, वो इतनी सख्त है, इतनी स्ट्रिक्ट है, इतनी क्लियर है कि अगर आप किसी कम्युनिटी को टारगेट करेंगे, हिट करेंगे, तो वो फौरी तौर पर आपको वार्न करेंगे और आपका अकाउंट सस्पेंड कर देंगे।
हाँ, ये बात ठीक है, लेकिन इसके साथ ही अभी एक बहुत ही इदारा मशहूर हो गया pakistan में, दी इंटरसेप्ट, वो साइफ़र वाले स्टोरी की वजह से।
जी जी
इन्हीं की एक ख़बर थी जो उन्होंने फेसबुक के हवाले से की कि फेसबुक पर किस तरह से अगर आप प्रो पैलेस्टाइन कोई ट्वीट कर, सॉरी ट्वीट तो नहीं होती, स्टेटस डाल लेते हैं, कोई बात कह देते हैं, या वो पेजेस जो प्रो पैलेस्टाइन हैं उन पर किस तरह से क्रैकडाउन किया जाता है, उनको बैन किया जाता है।
जी जी जी
और ऑन the other hand अगर इसराइल से इस तरह का कंटेंट आ रहा है जो नफ़रत पर मबनी है फ़लस्तीनियों के लिए, तो उनको बहुत ज़्यादा स्पेस दी जाती है।
जी जी, हाँ हाँ,
उन्होंने बड़ी शानदार एक ख़बर की थी और फेसबुक के लिए काफ़ी मसला बन गया था।
ये तो देखें, ये तो इश्यूज़ हैं।
ये बड़े पेचीदा से मसाइल हैं। शायद अब आपकी बात ठीक है कि वक्त के साथ साथ एक कोई सेल्फ फिल्ट्रेशन तारीख़ में एक चलती रहती है।
वो देखें इंटरनेशनली कुछ इश्यूज़ तो ज़ाहिर हैं, कुछ इंटरनेशनल इश्यूज़ हैं, फिर हर इंटरनेशनल कंट्री की अपनी अपनी वो हैं, उनके अपने मफ़ादात हैं, ये सब चलते हैं।
मफादात।
अभी देखिए कि इंडियन जो हैं वो ज़ाहिर है डिजिटल में हर जगह बैठे हुए हैं, तो ज़ाहिर है वो हर हम भी कहीं बैठे हुए तो हम भी अपने मफ़ादात को देखेंगे, ये सारी चीज़ें तो चलती हैं। बड़े अब pakistan में ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज़ भी हैं, ऐसी मजहबी जमातें भी हैं जिनके आप कायद का नाम तक नहीं लिख सकते, तो आप उस पॉलिटिकल पार्टी का नाम लिखेंगे तो आप जो हैं वो आपकी अकाउंट सस्पेंड हो जाएगा।
अरे हाँ, ये हुआ मेरे साथ भी एक दफ़ा कि मैंने तो बाल कोई एक तनकीदी से बात की किसी एक मज़हबी जमात के लिए, वो मुझे बैन लगा दिया फेसबुक ने कोई।
हाँ बैन 90 दिनों के लिए अकाउंट सस्पेंड कर दिया।
हाँ, तो मैंने पूछा ये क्या चक्कर है, मैंने कोई तारीफ़ तो नहीं की, मैंने तो उनकी फ़िक्र की परवान नहीं चढ़ाया।
जी
तो मालूम ये हुआ कि उनके एल्गोरिथम्स इस तरह के फ़िज़ूल एल्गोरिथम्स हैं कि आप कुछ अल्फाज उर्दू में या अंग्रेज़ी में ऐसे हैं कि आप वो लिख भी दें तो वो आपकी पोस्ट को जो है वो डाउन भी कर देते हैं और आप पर वो शेडो बैन लगा देते हैं और आपकी पूरी जो वो फॉलोइंग है गिर जाती है।
जी, हाँ हाँ, रिस्ट्रिक्ट भी ऐसे ही है, ऐसे ही है। हाँ, अब ये है कि चलें इस पर बात हो रही है, अब जैसे DW की कॉन्फ्रेंसेस, वर्कशॉप्स होती हैं, इस पर बात होती है, इन चीज़ों पर बात होती है। वो ज़ाहिर है आपको पता है कि एक वो जो हमने नॉम चॉम्स्की का वो फ़िल्टर पढ़ा था वो मीडिया के हवाले से, वो फ़िल्टर यहाँ पर भी आता है कि वो ज़ाहिर है जो ऑनर है, जो फेसबुक का मालिक है या जो यूट्यूब का है, वो अमेरिकन है, तो वो अमेरिकन प्रो अमेरिकन, तो ये एक नेचुरल सी चीज़ है, वो अपने मफादात अपनी साइड।
हाँ, इसमें हमारी तो दुआ ये है ना कि सेल्फ रेगुलेशन से चीज़ें बेहतर हो जाएं, वरना अगर रियासतें और जो है वो जो अथॉरिटीज़ आके उसके ऊपर कर्ब करेंगी ना, तो ज़ाहिर है कि वो फिर जो आज़ादी राय वैसे ही थोड़ी सी रह गई है उसके अंदर और <laughs> मसाइल पैदा हो जाएंगे।
जी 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 जी, हाँ हाँ, pakistan में आज़ादी है कहाँ, लेकिन ये है कि चलें
हाँ, जिन चीज़ों की आज़ादी है उसमें तो हम बड़े अच्छे हैं।
हाँ जी, लेकिन इसको अगर आप ओवरऑल देखें तो जो हमारी यूथ है, जो हमारा नौजवान है, जो हमारा स्टूडेंट है, जो हमारा तालिब इल्म है, वो डिजिटल मीडिया से बहुत कुछ देखें ना, अभी उसको कहीं जाने की भी ज़रूरत नहीं है कि उसने अगर किसी टेस्ट की प्रिपरेशन करनी है, कुछ उसने देखना है, वो सब कुछ डिजिटल को इस्तेमाल करते हुए।
हाँ, अच्छा, हम आपको बताएं, हमने off the school में अभी लास्ट वीक 9th class जो सिंध भर में पढ़ाई जा रही है ना, उसका हमने पूरा कंटेंट डाल दिया है।
जी जी
वीडियोस हैं उसके अंदर, ऑडियो लेसन्स हैं, नोट्स डिजिटल फॉर्म में है, हर लेसन के क्विज़ है।
जी जी, ग्रेट
तो पूरे सिंध हमसे फ्री ऑफ चार्ज बग़ैर किसी पैसे के 9th class पूरी पढ़ सकता है। मैट्रिक क्लास इंशाल्लाह चंद महीनों में आ जाएगी। और फिर इस तरह से हमारा इरादा ये है कि हम क्लास 1 से क्लास 12 तक पूरा स्कूल ऑनलाइन लेके आ जाएंगे, जो शायद pakistan का पहला पूरा एक मुफ्त स्कूल होगा, मुफ्त कोचिंग सेंटर होगा जो ऑनलाइन डिजिटल स्पेस में पढ़ा रहे हैं।
ग्रेट ग्रेट।
असल में आपसे मैं डिजिटल में तनकीद करते करते ख़ुद भी भूल गया कि हम भी यही काम कर रहे हैं, लेकिन ये ज़ाहिर है कि हम वो एक मस्बत तरीके से चीज़ को लेकर चलने की कोशिश करें, लेकिन उसका जो एक नेगेटिव इम्पैक्ट है ना वो भी आता है।
हाँ, हम डिजिटल में, हाँ, लेकिन जी जी,
चलें, वो बहुत सारी बातें हैं। मुझे ये बताएं कि क्या आप नौजवानों को, जो आपके अपने घर में बच्चे हैं, रिश्तेदारों के बच्चे हैं, उनको ये कहते हैं कि सहाफ़ी बनो, इस फील्ड में आओ, या फिर आप बोलते हैं भैया इधर नहीं आना?
नहीं नहीं, मैं तो ये कहता हूँ कि डिजिटल की तरफ आओ।
हम्म
और मैं देखें अक्सर वो मेरा छोटा भाई है, तो मैंने पहले उसका सोचा हुआ था कि यार इसको ना उसको CSS करवाना है, इसको ISSB करवाना है। अब मैंने सब कुछ देख लिया तो मुझे पता चला कि कुछ भी नहीं है, यानी आप बाउंड हैं, यानी आप आ गए हैं सरकार की और सरकार की नौकरी में, और आपकी लाख सैलरी होगी, सवा होगी, डेढ़ होगी, और आप उसी तरह 9 to 5 चलेंगे और फिर एक दिन रिटायर्ड होंगे और इसी तरह।
हम्म।
और आप दूसरी तरफ लिटिल ज़ल्मी के नाम से चैनल है, छोटा मोहिब है, 1 मिलियन pakistan का वाहिद सबसे यंगेस्ट यूट्यूबर है, 10 साल एज है, 1 मिलियन प्लस उसकी फॉलोइंग है यूट्यूब के ऊपर, और वो pubg से भी यानी वो लाइव स्ट्रीमिंग भी करता है और $1000 कमा रहा है पर मंथ। तो मैं ये समझता हूँ कि digital content क्रिएशंस की तरफ बच्चों को आना चाहिए, और ये वो वाहिद फील्ड है जिसमें आपने कुछ सीखना कुछ ऐसा नहीं है और कुछ आपने ऐसा नहीं कि स्पेसिफिक करें, आप जो कर सकते हैं आप करें।
Per month. हम्म। हम्म।
यूट्यूब का सादा सा फॉर्मेट है कि आपने रोज़ाना वीडियो हमें चाहिए, कुछ भी बनाएं। तो मैं अक्सर कहता हूँ, अभी मैं यूनिवर्सिटी गुजरात में दे रहा था लेक्चर, तो वो एक स्टूडेंट थी, तो वो कह रही थी कि मैं कौन सी वीडियो बनाऊँ, मैं तो यहाँ पर हूँ।
हम्म।
तो मैंने कहा अगर आप यहाँ पर क्लासरूम में कैमरा लगा के रख दें ना रोज़ाना 11 से 12 बजे, हाँ, तो ये चिड़िया आ रही है जा रही है, हाँ, और यही वीडियो लगाती जाएँ, तो 100 वीडियो लगाने के बाद आप देखिएगा कि ये भी चल जाएगा। ऐसे बहुत सारे चैनल भी हैं, हाँ, उठ जाएगा।
हम्म। आपका चैनल भी उड़ जाएगा।
तो यानी यूट्यूब को कुछ नया नहीं चाहिए, हाँ हाँ, उठ जाएगा, यानी निकल चल पड़ेगा, डॉलर आना शुरू हो जाएंगे।
बल्कि नहीं उठ जाएगा, सॉरी, उड़ जाएगा तो मतलब होता है कि वो डिलीट हो जाएगा। <laughs> मैंने गलत, हाँ, गलत गलत लफ्ज़ इस्तेमाल कर लिया।
तो मेरे ख्याल से जाना चाहिए डिजिटल की तरफ,
आप कहते हैं डिजिटल में इतना स्कोप है कि लोगों को आना चाहिए। मेरा भी लेकिन तलबा तालिबात को मशवरा ये होगा कि ना अपनी एक पर्सनैलिटी बनाएं, ग्रूम करें, इल्म हासिल करें, और फिर जब आपकी जो पर्सनैलिटी है, जो आपका इल्म है, वो रिफ्लेक्ट हो ना उसके अंदर, ये ना करें ना फिर हम कि वो जहालत फैलाने का भी जो मीडियम है ना, आप देखें मीडियम तो बुरा नहीं होता ना, वो बहुत सादा सी मिसाल छुरी वाली के वो हाथ भी काट सकते हैं, आप सेब भी काट सकते हैं, तो मीडियम तो वही है।
बहुत है अभी। जी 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 जी
बल्कि ये हुआ है कि हमारी जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का जो कंटेंट है ना वो रीपर्पज़ होता है social media पे, डिजिटल मीडिया पे।
जी
और अच्छा, मैं तो ज़ाहिर है कि वही चीज़ें ज़्यादातर देखता हूँ, मुझे ज़रा क्रेडिबिलिटी का मसला होता है कि हम कोई Fake news का शिकार ना हो जाए, लेकिन मैं अपने अराउंड ये बहुत ज़्यादा देख रहा हूँ, और ख़ास तौर पर जो बड़ी उम्र के लोग हैं ना हमारे, मतलब हमारी नानी है तो वो फेसबुक का इस्तेमाल अब करती हैं, तो वो मुझसे ना ऐसी ऐसी Fake news बताती रहती हैं कि देखो आज मुल्क में ये हो गया और उसने आदमी ने ये कर दिया।
जी जी जी
फिर मैं परेशान हो जाता हूँ कि यार ये कब हुआ, ये तो हमें भी नहीं पता।
हाँ हाँ
फिर मालूम होता है कि फेसबुक पर जो है ना वो हमारी काफ़ी बड़ी तादाद pakistan में ऐसे लोगों की है कि ज़ाहिर है कि वो उस तरह से मीडिया लिटरेट नहीं है, तो वो नहीं समझ पाते कि यार ख़बर ठीक है या गलत है, और उसकी वजह से उनकी पूरी एक अल्टरनेटिव रियलिटी बन जाती है।
हाँ, मीडिया लिटरेट नहीं। हाँ, लेकिन एक तरफ मैं समझता हूँ कि Fake news वाला एक तरफ एलिमेंट है, लेकिन दूसरी जानिब वो जो वायरल वीडियोस होती हैं उसकी तरफ से एक्शंस भी बहुत होते हैं।
हम्म।
जैसे आज की एक वीडियो वायरल है, वो ओरंगी में वो जो डकैत को डकैत ने लूटा और उन्होंने पकड़ लिया, हाँ, धक्का दिया, गिरा दिया, इस तरह के बहुत सारे एक वीडियो बनी थी, एक लड़का जो खातून को हरासा कर रहा था, सिक्योरिटी गार्ड, वो साउथ पुलिस ने गिरफ़्तार किया है।
हाँ, वो धक्का दिया फिर वो, हाँ, गिरा दिया। हाँ यार उफ अल्लाह।
तो I think हाँ हो गया, हो गया।
अच्छा वो गिरफ्तार हो गया वो? अच्छा, क्योंकि 2-3 वाक़यात अभी रिसेंटली हुए ना कराची के।
तो जी, काफ़ी 3-4 हुए हैं तो वो हो गए हैं गिरफ़्तार पुलिस ने।
हाँ
देखें इस पर भी एक्शंस होता है।
चलें, ये तो अच्छी बात है पुलिस ने अगर पकड़ लिया।
तो ये तो डिजिटल जो चीज़ वायरल होती है अमूमन हमने अभी तक यही देखा, ये भी अदारों को क्रेडिट जाता है, तमाम अदारों को, पुलिस को बिलख़ुसूस के ऐसी जो भी वीडियोज़ वायरल होती हैं फौरी तौर पर वो मुलज़मान गिरफ़्तार होते हैं, किए जाते हैं। तो डिजिटल का एक तरफ ये मेरे ख्याल से एक बड़ा पॉजिटिव पहलू भी है जो कि लोगों के लिए एंड क्रिमिनल्स के लिए भी एक अलार्मिंग है कि भाई अब हर जगह सीसीटीवी लगे हैं, फेसबुक पे जाएगी वीडियो और आप पकड़े जाओगे।
जी जी बिल्कुल। अब आपने वो बात याद दिला दी, आपको याद ही होगा अभी रिसेंटली जो एक वाक़या हुआ, एक डाकू ने अपनी जो है वो पूरी डकैती लाइव स्ट्रीम कर दी थी, वो बाद में पकड़े भी गए।
हाँ,
<laughs> तो अब बताएं कैसे कैसी सोसाइटी में हम लोग रह रहे हैं कि डकैत ने अपनी पूरी वो जो डकैती है वो लाइव कर दी।
तो ऐसे ही है। हाँ, लेकिन जी, तो अभी मैं समझता हूँ कि ये जो सब कुछ है वो बड़ा सही चल रहा है, पॉजिटिव जा रहा है, इसमें फेक ज़ाहिर है कोई भी चीज़।
वो मेरे एक दोस्त कह रहा था कि शायद वो ये सोच रहे थे कि एक तो डकैती में तो पैसे आए वो भी है, और फिर यूट्यूब से जो डॉलर आएंगे वो भी कमाएंगे, लेकिन उनको पता ही नहीं था कि सिंध पुलिस जो है वो एक्शन लेगी और आप पकड़े जाएंगे।
हाँ, वो भी गए हैं, दोनों गए हैं। हाँ, नहीं, एक्शन लेगी सिंध पुलिस, काम करती है एंड ये क्रेडिट।
<laughs> अच्छा, आखिर में मुझे ये बताएं कि तो आपके उर्दू पॉइंट के साथ सफ़र है, उर्दू पॉइंट की जर्नी क्या है?
जी।
उर्दू पॉइंट का आगाज़ कहाँ से हुआ और ये कितना पुराना प्लेटफॉर्म है, क्योंकि बहुत ज़्यादा आप लोगों की फॉलोइंग है उर्दू पॉइंट पे।
जी, माशाअल्लाह उर्दू पॉइंट का आगाज़ 2000 सन 2000 14 अगस्त सन 2000 में अली चौधरी साहब ने इसकी बुनियाद रखी थी।
अरे अच्छा, 2000 में, वाह, तो 23 साल हो गए।
उस वक़्त वेबसाइट थी। 23 साल हो गए, इस 14 अगस्त को 23 साल कंप्लीट हो गए। और इसमें फिर माशाअल्लाह फेसबुक पर हमारी फॉलोइंग 15 मिलियन से ज़ायद है, यूट्यूब पर 8 मिलियन से ज़ायद है, इसी तरह इंस्टा पर 1 मिलियन के राउंड अबाउट है एंड ट्विटर पर भी अच्छी खासी है, मेन वेबसाइट है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त urdupoint.com pakistan का biggest and largest reliable digital media network है और इसका माशाअल्लाह क्रेडिट अली चौधरी साहब को जाता है जिन्होंने इसकी बुनियाद रखी, बड़े अच्छे तरीके से लेकर चल रहे हैं। हम जैसों को मौका दिया, हम जैसे काम कर रहे हैं, हम जैसों पर एतमाद करते हैं। ज़ीशान अज़ीज़ साहब जीएम हैं, शाहिद चौधरी साहब मल्टीमीडिया हेड हैं। तो माशाअल्लाह उर्दू पॉइंट के साथ 3 साल से ज़ायद अरसा हो चुका है और काम कर रहे हैं, काम करते जा रहे हैं। तो एक फैमिली है, हम समझते हैं कि उर्दू पॉइंट हमारा अदारा है, एक फैमिली है और इसको फैमिली के तौर पर सिखाते भी हैं।
हम देखते रहते हैं आपका काम। <laughs>
हम गलतियां भी करते हैं, गलतियों पर माफ़ भी करते हैं, सिखाते भी हैं। तो अच्छा, बहुत अच्छा सफ़र जा रहा है। मुझे बहुत जगहों पर ऑफ़र भी हैं, बहुत अच्छे, बहुत बड़े बड़े अदारों में, लेकिन वहाँ पर मूव ना होने की वजह, वहाँ पर ना जाने की वजह भी यही है कि एक आपका मज़ाज बन जाता है किसी के साथ काम करने का, चलने का। हम वो इशारा करते हैं, हम समझ जाते हैं, हम इशारा करते हैं, वो समझ जाते हैं, तो केमिस्ट्री मैच हो जाती है।
एक केमिस्ट्री मैच हो जाती है ना।
एक फ्रीडम, एक लिबर्टी दी हुई है, खुल के काम कर रहे हैं। देखें ना ऐसी स्टोरीज़ की, जैसे जैसे बहुत सारी ऐसी स्टोरीज़ थी जो हमने बड़ी एक्सक्लूसिव की, जो मेन स्ट्रीम मीडिया पर चली।
हम्म
जैसे हरीम शाह का इंटरव्यू था उसके हस्बैंड के साथ, फर्स्ट टाइम एक्सक्लूसिव था, मेन स्ट्रीम किसी मीडिया ने नहीं किया, मेन स्ट्रीम पर वो हमारा चला।
हम्म
एक संजय साधवानी एक रिपोर्टर हैं, उनको PDM के जलसा में मार पड़ी थी और वो मैंने एक्सक्लूसिव बड़ा मुश्किल, यानी वो सारे लड़कों ने घेरा हुआ और मैंने इंटरव्यू कर दिया और वो समा के पास वही क्यूर्टेसी थी और वही इंटरव्यू चला। तो इसी तरह फ्लड के दौरान जैसे अदारों के साथ किया, रेन के दौरान कराची में अदारों के साथ किया, तो ऐसे प्रोग्राम्स किए, उन्होंने एतमाद का इजहार किया, हमने कोशिश की अच्छे से अच्छा करें, गाइड करते रहते हैं हर लिहाज से।
हम्म। इसमें एक इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है कि पहले ये होता था कि जो डिजिटल मीडिया था वो लाइन लेता था नेशनल मीडिया से, मेन स्ट्रीम मीडिया से कि यहाँ क्या चल रहा है, हम कंटेंट बनाते हैं।
जी
अब बिल्कुल उल्टा केस हो गया है, अब मेन स्ट्रीम वाले जो है डिजिटल देख रहे होते हैं कि क्या चीज़ उठानी है आज।
जी हाँ, मैं तो बड़े दावे से आपको कहता हूँ, बड़े एक बड़े टीवी चैनल के टॉप 5 में टीवी चैनल का शुमार होता है, उसके जो डायरेक्टर न्यूज़ थे, बड़े अच्छे दोस्त भी हैं हमारे, उन्होंने वो अपने रिपोर्टर्स को कहते थे, उनके रिपोर्टर्स ने कहा कि 2 साल पहले की बात है कि यार वो कहते थे कि आज ज़ोहैब मंशा ने कौन सी स्टोरी की है, हाँ आज देखो उसने कौन सी स्टोरी की है।
अच्छा।
तो माशाअल्लाह उर्दू पॉइंट को ये क्रेडिट जाता है कि हम स्टोरी को फौरी तौर पर वायरल स्टोरी को कैच करते हैं।
वो हम्म
अभी भी एक वीडियो वायरल चल रही है, मैं फौरी उसको पीछे लगा हूँ कि उसको कैसे कैच करना है।
हम्म
तो फौरी वायरल स्टोरी को कैच करना, फौरी तौर पर कवर करना, फौरी तौर पर पब्लिश करना एंड हर चीज़ का बड़ा ख्याल रखना एथिकली। वो जो आप कहते हैं ना कि डिजिटल में, जैसे यही साहब थे जिन्होंने पुलिस वाले की, पंजाब पुलिस के जवान की गालियाँ देते वीडियो लगाई, इसने गालियों समेत लगा दी।
हम्म
तो हम हर एक एक लफ्ज़ का एहतियात करते हैं, इंट्रोडक्शन में एक एक लफ्ज़ एहतियात से बोलते हैं कि यार चूँकि जैसे वो टीवी होता है ना, तो वो टीवी कहते हैं कि फैमिली का मेंबर होता है, तो इसी तरह ये भी फैमिली, ये तो बल्कि हर मेंबर के साथ एक मेंबर अटैच है, जो देख रहा है वो सुन रहा है।
हम्म हम्म। हाँ,
तो मैं तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखता हूँ कि जब मेरा प्रोग्राम घर वाले फैमिली भी देख रही होती है लगा कर, तो आप अल्फाज का चुनाव, अल्फाज का इस्तेमाल ऐसा रखें
कि बहुत अच्छी बात कह रहे हैं कि भाई ज़ाहिर है हम वो कंटेंट बनाए जो हमारे घर वाले भी देख सकें।
जो फैमिली कंटेंट हो।
हाँ, जो हमारे घर वालों के लिए, हमारे लोगों के लिए नुकसानदेह ना हो।
जी
बहुत शुक्रिया ज़ोहैब भाई, आपसे बात करते करते वक्त का पता ही नहीं चला, जितने दिलचस्प वाक़यात आपके पास हैं। ज़ाहिर है कुछ दिलचस्प वाक़यात पर ज़्यादा हम आगे नहीं गए।
जी जी जी, ज़ाहिर है वो वक्त का भी ख्याल करना है, अपने ऑडियंस का भी ख्याल करना है, लेकिन
<laughs> हाँ हाँ, और censorship का भी ख्याल करना है।
censorship का भी ख्याल करना है कि ऐसी बात ना हो कि जो
सेल्फ हमें कुछ आया ना आया, हमें ना सेल्फ censorship ज़रूर आती है मीडिया वालों को।
सेल्फ censorship ज़रूर आती है। माशाअल्लाह आपका भी वो मीडिया से एक्सपीरियंस है, लेकिन बहुत अच्छा लगा एंड मुझे खुशी भी हुई।
ना।
एंड off the school के लिए नेक तमन्नाएँ, आपके लिए नेक तमन्नाएँ, आपकी पॉडकास्ट जो है वो अल्लाह ताला इसको शाद आबाद रखे, आगे बढ़ती रहे।
बस हम तो ये कहते हैं एक माइक मिल गया, अब कुछ तो बोलना है इस पे।
हाँ नहीं नहीं, आपसे अच्छा कौन बोल सकता है।
<laughs> नहीं नहीं नहीं।
और शायद व्यूवर्स तो जानते होंगे नजम भाई को, मैं बता देता हूँ आपको, नजम भाई माशाअल्लाह बाहर से तालीम हासिल की, यहाँ पर एक अच्छी जॉब है, लेकिन सबसे हम मैं अक्सर कहता हूँ कि अपने लिए तो सभी जीते हैं, दूसरों के लिए जीना ज़िंदगी है। और हम सब लोग जानते हैं कि फ़लाँ अदारा फ़लाँ शख्स करप्ट है, लेकिन ये नहीं जानते कि फ़लाँ शख्स अच्छा भी है। हर फील्ड में ऐसे लोग हैं, हर फील्ड में अच्छे लोग हैं, और अच्छाई को हमें प्रमोट करना चाहिए, परवान चढ़ाना चाहिए। नजम भाई ने पॉडकास्ट का आगाज़ किया है, हमारी बेस्ट विशेज़ हैं, आप लोग देखते रहिए नजम भाई की ये पॉडकास्ट Off the School के लिए नेक तमन्ना है। और एंड कर दिया, एक्स्ट्रा तो हमने दे दिया।
आपने एंड कर दिया पॉडकास्ट, बहुत शुक्रिया, <laughs> एक्स्ट्रा दे दिया ये आपने मेरे ऊपर एहसान किया, बहुत शुक्रिया।
हाँ <laughs> नहीं आप भाई।
इंशाल्लाह अगली एपिसोड में फिर मुलाकात होती है।